Good day friends, this is RAHUL MUNSHI और स्वागत है आप सभी का मेरे इस YouTube channel STUDY WITH RAHUL MUNSHI में। और आज हम लोग अपने इस वीडियो में CAIIB का BFM का पार्ट को और आगे ले चलेंगे। देखिए, हमने फॉरेक्स को कंप्लीट कर लिया, अब हम लोग हमारा नेक्स्ट टॉपिक की तरफ आ रहे हैं जो है letter of credit, documentary letter of credit. इसके बारे में हम लोग समझेंगे एक्चुअली क्या होता है letter of credit, उसका डेफिनेशंस क्या होते हैं, एडवांटेजेस क्या होते हैं, letter of credit में कौन-कौन से पार्टीज इन्वॉल्व होते हैं। साथ ही साथ हम लोग ये भी देखेंगे कि different types of letter of credit क्या-क्या होते हैं। और इसका हम लोग इस letter of credit को बहुत अच्छे से समझने के लिए हम लोग एक फ्लो चार्ट को भी समझेंगे कि गुड्स कैसे ट्रैवल करता है, डॉक्यूमेंट्स कैसे ट्रैवल करता है और साथ ही साथ पेमेंट कैसे रिसीव होता है। तो इस, इस पूरे हम लोग कोशिश करेंगे इस पूरे वीडियो में letter of credit का हर एक पार्ट को बहुत अच्छे से समझेंगे। ये वीडियो काफी इंटरेस्टिंग होने वाला है, प्लीज इस वीडियो को पूरे लास्ट तक देखिए। आपको मुझे मैं कंफर्म हूं कि जो letter of credit के ऊपर में आप लोगों का डाउट्स रहेगा वो क्लियर हो जाएगा। ठीक है, आइए शुरुआत करते हैं और सबसे पहले हम लोग देखते हैं documentary letter of credit. ठीक है, अभी letter of credit देखिए नाम से ही आपको पता चल रहा है, letter of credit मतलब कि ये एक लेटर है जो दिया जाता है कि बॉस आप टेंशन मत लो, आप गुड्स को भेजो, आप माल भेजो, वहां से क्रेडिट का गारंटी मैं देता हूं। तो ये actually letter of credit bank के द्वारा इशू किया जाता है। तो इसमें बैंक एक तरह से गारंटी देता है कि जो पेमेंट दिया जाएगा, मतलब अभी सपोज कीजिए कि दो पार्टी है, ठीक है, दो पार्टी है, एक यहां पर इंपोर्टर हो गए, एक यहां पर एक्सपोर्टर हो गए। अभी एक्सपोर्टर का काम है यहां से गुड्स को डिस्पैच करना, इंपोर्टर का काम है यहां से पेमेंट करना। तो पता चला कि यहां से जब ये रिक्वेस्ट किया है, ये रिक्वेस्ट किया इससे कि बॉस आप मेरा ये, ये सामान है, यहां से आप डिस्पैच कर दो, ये एक्सपोर्टर ने उस गुड्स को डिस्पैच कर दिया। अब जो पेमेंट करने का टाइम आया तो ये इंपोर्टर मुकर गया कि बॉस नहीं, मैं तो पेमेंट नहीं करूंगा, मुझे माल मिल गया या फिर माल खराब है या कुछ भी एक्स वाई जेड रीजन दे करके वो मना कर देगा, तो इंपोर्टर तो फंस गया। तो यही चीज के लिए यहां पर बीच में आता है बैंक का रोल। इस केस में बैंक इसको गारंटी देता है एक्सपोर्टर को कि आप पेमेंट का टेंशन मत लो, पेमेंट आपको मिलेगा उसका गारंटी मैं आपको देता हूं। ठीक है, आप पेमेंट का टेंशन मत लो, पेमेंट आपको मिलेगा और उसका गारंटी मैं आपको देता हूं। ठीक है, तो ये देखिए यही है letter of credit. अभी देखिए ये letter of credit actually start कहां से हुआ, क्यों? तो ये आप जब क्यों जब आप क्वेश्चन अपने आप से करोगे ना तब आपको पता चलेगा कि यहां पर जरूरत किसको है। यहां पर जरूरत है इंपोर्टर को। इसका मतलब कि जब भी Import Finance होना है तब letter of credit सामने आएगा। Import Finance के टाइम पे letter of credit सामने आएगा, क्योंकि इंपोर्टर ही रहता है जो letter of credit इशू करवाएगा किसी बैंक के थ्रू, और यहां पर जो एक्सपोर्टर है वो तो इसका बेनिफिशियरी है।
आप समझो, जो letter of credit इशू होता है, LC जब हम लोग इसको बोलते हैं, LC जब इशू होता है तो ये कोई इंपोर्टर को इशू कराना पड़ता है, क्योंकि इंपोर्टर को माल का जरूरत है। इसके लिए ये बोलता है कि मैं पेमेंट आपको दे दूंगा, तो एक्सपोर्टर यहां पे बेनिफिशियरी हो जाता है। लेकिन एक्सपोर्टर इसी तरह से, अभी आप बैठे हो इंडिया में, एक्सपोर्ट, एक्सपोर्टर जो आपको भेज रहा है सामान वो बैठा है अमेरिका में, तो आप इसको बोले कि बॉस आप एक काम करो, आपने इसको इंफॉर्मेशन भिजवा दिया कि आप, आप मुझे 200 रेफ्रिजरेटर्स वर्लपूल का या किसी का भी आप मुझे भेज दो, वो वहां से गुड्स को डिस्पैच कर दिया, शिप में लाद दिया, शिप आपके पास पहुंच गया, आपने उसको पेमेंट भेजा ही नहीं कि सारा का सारा रेफ्रिजरेटर आपका टूट गया रास्ते में, या सब में फॉल्ट है, या कुछ मिला ही नहीं, हाफ फिफ्टी मिला, फोर्टी मिला, कुछ भी करके वो एक्स वाई जेड रीजन देकर मना कर देगा, तो एक्सपोर्टर तो फंस गया। इसी के लिए बैंक बीच में आता है कि बॉस आप पैसा का टेंशन मत लो, जब मैं आपको गारंटी दे रहा हूं तो आप सामान को बेहिचक होकर भेजो, पैसा मैं आपको दिलवाऊंगा इंपोर्टर से, जैसे भी मिलेगा आपको मिल जाएगा टाइम पे। और इसका जो letter of credit जब इशू होता है तो लेटर, letter of credit में बहुत सारे टर्म्स एंड कंडीशंस होते हैं, तो ये सारे के सारे टर्म्स एंड कंडीशंस बैंक को बहुत ध्यान से पढ़ना पड़ता है, और उतना ही ध्यान से एक्सपोर्टर लोगों को भी पढ़ना होता है कि क्या एक्चुअली रिक्वायरमेंट है letter of credit का, कैसा भेजना है, क्या क्या रिक्वायरमेंट है, क्या क्या डॉक्यूमेंट चाहिए, वो सब कुछ को उसको फुलफिल करना पड़ता है, तभी जाकर के उसको पेमेंट मिलता है। तो कहीं पर भी अगर इसको डाउट होता है तो ये मुकर जाता है उस केस में कि बॉस ये मुझे नहीं पसंद है, ठीक है। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। देखिए letter of credit, जैसा मैंने आपको बताया कि ये Import Finance है, क्योंकि इंपोर्टर का इसको रिक्वायरमेंट है इसलिए इसको Import Finance बोलते हैं। Import trade is regulated by DGFT, director general of foreign trade. जो import trade होता है ना, import trade ये DGFT के द्वारा रेगुलेट किया जाता है। DGFT, director general of foreign trade, जो आते हैं मिनिस्ट्री ऑफ Commerce के अंदर में, comes under ministry of Commerce as per foreign policy and foreign exchange management. ये करंट अकाउंट ट्रांजैक्शंस रूल के अंडर में आते हैं, ध्यान दीजिएगा। मैंने आपको बताया था ना कि एक होते हैं करंट अकाउंट ट्रांजैक्शन और एक होते हैं capital account transaction. Current account में वो ट्रांजैक्शंस होते हैं जो डेली बेसिस पे चल रहे हैं, जिसमें ट्रेड होता है, पूरी दुनिया जिस पे ट्रेड कर रही है कि बॉस ये सामान यहां से आएगा, वो वहां जाएगा, उसका पेमेंट आएगा, उसका पेमेंट जाएगा। और कैपिटल में मेनली हम लोग देखते हैं कि जब किसी तरह का कोई एक कंट्री दूसरे कंट्री को लोन देता है, कोई ग्रांट देता है, किसी तरह का हेल्प होता है, तो ये मेनली कवर करता है कैपिटल अकाउंट के अंदर में। लेकिन जो एक्चुअल ट्रेडिंग चल रहा है पूरे वर्ल्ड में, वो सभी का सभी ट्रांजेक्शन आता है करंट अकाउंट के अंदर में। तो यहां पर भी जो मैं आपको बताना चाह रहा हूं कि ये जो Import Finance का ये जो ट्रेड, import trade का जो रूल्स आता है, ये एक्चुअली में करंट अकाउंट ट्रांजैक्शन के अंदर में आता है, ध्यान दीजिएगा, ठीक है। Foreign trade policy is published and remains valid for every 5 year. Foreign trade policy का जो भी पब्लिकेशंस होता है वो अगले 5 साल के लिए वैलिड होता है, ध्यान दीजिएगा, ठीक है। मतलब हर 5 साल में फॉरेन ट्रेड पॉलिसी चेंज होते हैं। चेंज होने का मतलब कि उसमें अमेंडमेंट्स किए जाते हैं। अभी नेक्स्ट क्या है, ऑल इंपोर्टर्स ऑल्सो एक्सपोर्टर्स, मतलब जितने इंपोर्टर्स हैं वो तो है ही हैं, साथ ही साथ जितने एक्सपोर्टर्स भी हैं सभी को अपने आप को रजिस्टर करवाना पड़ता है DGFT के पास में, director general of foreign trade, जो मैंने आपको बताया कि सारे के सारे इंपोर्टर्स, सारे के सारे इंपोर्टर्स और सारे के सारे एक्सपोर्टर्स, इन सभी को अपने आप को रजिस्टर करवाना पड़ता है DGFT के पास में, एंड ऑब्टेन अ कोड, और उनको उसके अगेंस्ट में कोड मिलता है जिसका नाम रहता है, जिसका, जिसको बोला जाता है आईईसी नंबर, आईईसी नंबर, और वो वैलिड रहता है लाइफ टाइम तक। ठीक है, इसका मतलब कि कोई भी इंपोर्टर हो या कोई भी एक्सपोर्टर हो, सभी को अपने आप को रजिस्टर करवाना पड़ता है DGFT के पास में। और ये जो DGFT उसमें एक कोड देता है जिसको बोलते हैं आईईसी नंबर, ये आईईसी नंबर लाइफ टाइम के लिए वैलिड होता है। सिंपल सा फंडा है, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट क्या है, in order to bring uniformity in matter. अभी देखिए, अभी क्या होता है ना कि सपोज कीजिए कि एक इंपोर्टर है जो इंडिया से, एक एक्सपोर्टर जो यूएस से है, इन दोनों के बीच में सब कुछ बात हो गई, सब कुछ हो गया, बैंक भी आपस में डिस्कशन कर लिए हैं, डॉक्यूमेंटेशन क्या क्या लगना, सब कुछ हो गया डन, ये लोग अपने हिसाब से सारा का सारा काम भी कर लिए। तो अब जरूरी नहीं कि इंडिया का जो एक्सपोर्टर इंपोर्टर है और यूएस का जो एक्सपोर्टर है वो उसी टर्म्स एंड कंडीशंस में चल रहा है जो ऑस्ट्रेलिया का इंपोर्टर है और इसी के साथ में जर्मनी का एक्सपोर्टर है। ठीक है, हो सकता है कि ये जिस टर्म्स एंड कंडीशंस में चल रहा हो ये दोनों ये अलग हो, और ये जिस ये दोनों जिस टर्म्स एंड कंडीशंस पे चल रहा है ऑस्ट्रेलिया और जर्मनी वो अलग हो। एक्चुअली में ऐसा होना नहीं चाहिए, क्योंकि जब भी कभी फॉरेन ट्रांजैक्शंस होते हैं वो पूरे वर्ल्ड में होते हैं। तो ये कंट्री कभी इसके साथ कर सकता है, कभी इसके साथ कर सकता है, कभी इसके साथ कर सकता है, कभी लंदन के साथ कर सकता है, कभी पेरिस के साथ कर सकता है, हर कंट्री के साथ में एक दूसरा कंट्री कर सकता है। इसका मतलब कि रूल्स एंड रेगुलेशंस जो बनने हैं वो अलग नहीं बनने हैं, रूल्स रेगुलेशंस ऐसे बनने हैं जो सभी कंट्री के लिए मान्य हो और सभी कंट्री के लिए सेम हो, ताकि कहीं पर भी कोई डिस्क्रिमिनेशन नहीं रहे। तो इसी चीज को ध्यान में रखते हुए international chamber of commerce, ICC इसको बोलते हैं शॉर्ट फॉर्म में, इंटरनेशनल चैम्बर्स ऑफ कॉमर्स ने वो पब्लिश करता है set of rules and procedures. ICC का काम है कि वो सेट ऑफ रूल्स को पब्लिश करता है, रूल्स और प्रोसीजर को, ताकि जो भी documentary क्रेडिट होना है, जो भी documentary क्रेडिट होना है, मतलब डॉक्यूमेंट्स आना जाना है, क्रेडिट आना जाना है, उसको लेकर के एक और एक ही रूल्स और प्रोसीजर्स रहे, एक ही रूल्स और रेगुलेशंस रहे, और वो सारे कंट्रीज को मान, उसको मानना पड़ेगा। और इसी को बोला जाता है यूसीपीडीसी। ये शॉर्ट फॉर्म है यूसीपीडीसी, ठीक है। ये यूसीपीडीसी के बारे में हम लोग हमारे आने वाले वीडियो में बहुत ही अच्छे तरीके से देखेंगे। अभी जो यूसीपीडीसी चल रहा है वो यूसीपीडीसी 600 चल रहा है, इसके पहले ये 500 चलता था, ठीक है। अभी जो यूसीपीडीसी चल रहा है वो 600 चल रहा है, यूसीपीडीसी 600, उसके पहले ये 500 चल रहा था। अब हम लोग बढ़ते हैं आगे।
इसका मतलब कि जो इंटरनेशनल चेंबर ऑफ कॉमर्स है आईसीसी, वो रूल्स और प्रोसीजर्स को पब्लिश करते हैं और इसी डॉक्यूमेंट्री क्रेडिट को कहा जाता है यूसीपीडीसी। ये यूसी, यूसीपीडीसी पूरा का पूरा रूल्स और रेगुलेशंस अपने अंडर में समाये रखता है कि बॉस आप लोग जब भी ट्रांजैक्शन कर रहे हो आपको इसी के बेसिस पे ही ट्रांजैक्शन करना है। कभी अगर कहीं कोई विवाद आ जाता है, कभी अगर कहीं पर कोई, कोई कन्फ्रंटेशंस आ जाते हैं, तो फिर उसके उस टाइम पे यूसीपीडीसी का रूल्स और रेगुलेशंस को रेफर करना चाहिए, कर, किया जाता भी है कि भाई इसमें देखा जाता है कि फॉल्ट किसका हो रहा है। तो अभी फॉल्ट को देखने के लिए अपने को जैसे होता है ना कि भाई जैसे बाइबल हो जाता है या कुरान हो जाता है या फिर रामायण हो जाता है, इस तरह से, तो ये एक लिखा मतलब कि इसी के बेसिस पे सब कुछ देखा जाता है। उसी तरह से ये जब फॉरेन ट्रेड होता है ना, तो ये यूसीपीडीसी का जो रूल्स एंड रेगुलेशंस है इसी के आधार पे देखा जाता है कि कौन फॉल्ट में है और कौन राइट है। ठीक है, तो यूसीपीडीसी के अंदर में ये सारा का सारा रूल्स और रेगुलेशंस आता है जो कि international chamber of commerce ICC के द्वारा पब्लिश किया जाता है। आगे बढ़ते हैं। ICC from time to time revise these rules and regulations. अभी क्या है कि अभी टाइम के अकॉर्डिंग जाहिर सी बात है जिस तरह से मार्केट में चेंजेस आता है, चेंजेस आते रहता है, उसी तरह से ये रूल्स और रेगुलेशंस को भी चेंज करने की जरूरत पड़ता है। तो ये जो rules and regulations time to time जो रिवाइज किए जाते हैं, इनको नाम दिया जाता है आर्टिकल्स। ठीक है, अभी आर्टिकल्स के बारे में भी हम लोग हमारे आने वाले वीडियो में भी देखेंगे। तो इनको नाम दिया था आर्टिकल्स, याद रख सकते हैं आप इसको। आगे बढ़ते हैं। The current brochure is the publication number, जैसे मैंने आपको बताया ना कि अभी जो यूसीपीडीसी का जो ब्राउशर चल रहा है ना, उसका पब्लिकेशन नंबर है 600 of ICC, International Chamber of Commerce, which is effective from 1/7/2007 से ये इफेक्टिव है। यूसीपीडीसी 600 जो भी हम लोग फॉलो करते हैं, सॉरी यूसीपीडीसी 600 जो हम लोग फॉलो करते हैं, ये 1/7/2007 से वैलिड है, वो उस समय से चल रहा है। रिप्लेसिंग अर्लियर पब्लिकेशन ब्राउजर, जो अर्लियर था वो 500 था, मैंने आपको बताया कि पहले 500 था, उसके बाद में 600 आया। तो अभी जो हम लोग फॉलो करते हैं वो यूसीपीडीसी 600 को फॉलो करते हैं। ठीक है, और इसमें जो है, इसमें 39 टोटल आर्टिकल्स हैं इस वाले में जो अभी हम लोग फॉलो कर रहे हैं, और पहले वाले में 49 आर्टिकल्स थे। इसका मतलब कि कुछ एक आर्टिकल्स को हटा दिया गया है और कुछ एक पॉइंट्स को मर्ज कर दिया गया है। तो इसमें से 10 हट चुके हैं, तो अभी टोटल के टोटल 39 आर्टिकल्स है यूसीपीडीसी 600 के अंदर। ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट क्या है, definition. LC letter of credit का एक्चुअली डेफिनेशन क्या होता है, क्या है ये डेफिनेशन में? देखिए, an LC is the signed और ऑथेंटिकेटेड इंस्ट्रूमेंट। जैसे मैंने इस वीडियो के स्टार्टिंग में ही आपको बताया कि जहां पर भी कोई ट्रेड इन्वॉल्व हो रहा है, ट्रेड इन द सेंस कि एक इंपोर्टर एक एक्सपोर्टर है, तो अभी एक्सपोर्टर को कैसे लगेगा कि बॉस हम तो सामान भेज देंगे लेकिन पेमेंट हमको टाइम पे मिल जाएगा, ये अपने बात से मुकर भी सकता है। जैसे हमने रिस्क का केस में देखा, यहां रिस्क इन्वॉल्व है, हमने हमारे पहले के वीडियो में रिस्क भी कवर किया है कि जहां पर हमने देखा कि कोई कंट्री रिस्क है, कोई सोवरेन रिस्क है। इसका मतलब कि इस बंदे को नहीं पता है कि इस, ये फॉल्ट में आने वाला है किसी भी तरह से, लेकिन इस बंदे के ऊपर में, इस इस कंपनी के ऊपर में, यहाँ के, या फिर इस बैंक के ऊपर में, यहाँ के बैंक, यहाँ के बैंक ने या यहाँ के कंट्री ने कुछ इंपोजिशंस लगा दिए हैं और इसका सारा का सारा ट्रांजैक्शन को होल्ड कर दिया है, ये नहीं कर सकते हैं। तो ये तो जो, ये जो बैंक है तो फंस जाएगा यार, ये एक्सपोर्टर इनफैक्ट फंस जाएगा क्योंकि इसने तो सामान भेज दिया है इसको, लेकिन ये यहाँ से नहीं दे पा रहा है। तो इसी के लिए यहाँ पर बैंक बीच में आता है, ठीक है, कि ये जो कस्टमर है, इंपोर्टर जो है, इस पर अगर किसी भी तरह का रोक लगा दिया गया या रोक नहीं भी अगर लगाया गया है, ये अगर बाय डिफॉल्ट अपने खुद से ये बोलता है कि नहीं मैं पेमेंट नहीं कर पाऊंगा या मेरे साथ ये प्रॉब्लम वो प्रॉब्लम है, तो ये सब नहीं चलेगा, क्योंकि बैंक यहाँ पर कंफर्मेशन लेता है कि मैं पेमेंट करूंगा एक्सपोर्टर को। तो बैंक अगर कंफर्मेशन ले रहा है, इसका मतलब कि बैंक कंफर्मेशन देने से पहले हर एक चीज का जांच पड़ताल करेगा कि इंपोर्टर जो है वो इस सिचुएशन में है या नहीं है कि इसका पेमेंट दे सकता है, और मैं इस सिचुएशन में हूं या नहीं हूं कि मैं इंपोर्टर से ये पेमेंट वसूल कर सकता हूं। ठीक है, तो यहां पर पूरा का पूरा लाइबिलिटी शिफ्ट हो जाता है बैंक के ऊपर में, ध्यान दीजिएगा, पूरा का पूरा लाइबिलिटी बैंक के ऊपर में शिफ्ट हो गया है। तो बैंक का काम है कि बॉस मेरे को एक्सपोर्टर को पेमेंट करना है और मैं साथ ही साथ मेरे को इंपोर्टर से पेमेंट कलेक्शन करना भी है। ठीक है, तो अभी डेफिनेशन क्या है, an LC is a signed and authenticated instrument issued by buyers importers bank. जैसे मैंने आपको बताया कि जो इंपोर्टर का बैंक है, ठीक है, ये इंपोर्टर का बैंक हो गया, ये कंफर्मेशन देता है, इसके द्वारा एक, एक, एक डॉक्यूमेंट इशू होता है। ये डॉक्यूमेंट क्या, ये कंफर्मेशन होता है कि मैं पेमेंट करूंगा इंपोर्टर के बिहाफ पे। तो यही होता है authenticated instrument issued by buyers importers bankers given an undertaking on behalf of the importer. ये अपने इंपोर्टर के बिहाफ पे एक अंडरटेकिंग देता है इन फेवर ऑफ एक्सपोर्टर, कि ये जो एक्सपोर्टर है उसके फेवर में to pay a certain sum of money evidencing shipment, कि ये इस इंपोर्टर के बिहाफ में एक्सपोर्टर के फेवर में एक कमिटमेंट देता है कि आप जो गुड्स आपको आपको बोला गया आप उस गुड्स को उसी कायदे से आप इंपोर्टर को भेज दोगे, सारा का सारा टर्म्स एंड कंडीशंस को फुलफिल कर कर दोगे, सारा जितना कंप्लायंस है वो सबको सब कुछ खत्म हो जाएगा, उस टाइम पे मैं आपको ये पेमेंट कर दूंगा। ठीक है, मतलब ये भी अपना कुछ कंडीशंस लगा रहा है, ऐसा नहीं कि आप क्लेम करोगे मैं आपको पेमेंट दे दूंगा, नहीं, बैंक भी अपना कुछ यहां पे कंडीशंस लगा रहा है कि as per the terms and conditions of letter of credit आपको वो सारा का सारा रूल्स रेगुलेशंस को मानना पड़ेगा, तभी जाकर के मैं आपको इसका पेमेंट करूंगा। ठीक है, importer in favour of exporter to pay a certain sum of money evidencing shipment and compliance of stipulated terms and conditions as laid down in the LC. Letter of credit में सारे के सारे टर्म्स एंड कंडीशंस लिखे रहते हैं, और जो एक्सपोर्टर है उनको भी ये टर्म्स कंडीशंस मानना पड़ता है, जो बैंक है उनको भी ये टर्म्स एंड कंडीशंस मानने पड़ते हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। एडवांटेजेस, क्या एडवांटेज है LETTER OF CREDIT का? आखिर, आखिर, आखिर एडवांटेज क्या है भाई? सिंपल सा, जब हम लोग देखते हैं कि हम लोग कभी मार्केट जाते हैं तो मार्केट गए, अपने को कुछ, कुछ गुड्स परचेज करना है, यहाँ पे मान लीजिए एक बंदा उसको कुछ, कुछ कोई सामान खरीदना है, यहाँ पे ये दुकानदार इसको कोई सामान बेचना है, ये इसको पेमेंट करेगा और ये इसको सामान दे देगा, ठीक है। सिंपल से ये ट्रांजेक्शन कंप्लीट हो गया। ये होता है जब हम लोग अपने घर के आसपास में कहीं पर कुछ खरीदारी कर रहे हैं, या हो सकता है कि हम इंडिया में कहीं खरीदारी कर रहे हैं, लेकिन जब कभी हम लोग एक्सपोर्ट इंपोर्ट का बात करते हैं, मतलब ऐसे जगह से जहां पर हम लोग सामने वाले को देख भी नहीं पा रहे हैं कौन है नहीं है क्या है, क्योंकि अपने को, अपने के पास ना तो उतना समय है ना तो उतना पैसा है कि हम वहां पर जाकर पहले एक्सपोर्टर के बारे में छानबीन करें फिर सब कुछ करें। तो यहां पर काम आता है LETTER OF CREDIT का। ये अब क्या होता है हम लोग देखते हैं। देखिए एडवांटेजेस क्या है। Under normal conditions, normal condition में क्या होता है, exporter faces risk of non payment. जैसा मैंने आपको बताया कि एक्सपोर्टर को हमेशा एक डर लगा रहता है कि बॉस अगर मैं सामान भेज दे रहा हूं तो क्या मुझे इंपोर्टर से पेमेंट मिलने जा रहा है कि नहीं जा रहा है। ये नॉर्मल कंडीशन में होता है। Therefore it is a superior method that assures the exporters that if goods services exported, इसी के लिए ये एक बहुत ही अच्छा मेथड होता है। वो एक्सपोर्टर के लिए बोला जाता है कि आप उन सारे टर्म्स एंड कंडीशंस को मानिए जो कि LETTER OF CREDIT के अकॉर्डिंग है। आप अपना गुड्स को डिस्पैच कीजिए, इस टर्म्स एंड कंडीशंस को मानिए। बैंक जो बीच में आता है, मैं आपको गारंटी देता हूं कि मैं आपको पेमेंट करूंगा इसका, ठीक है। तो यहां पर एक्सपोर्टर के लिए एक विन विन सिचुएशन होता है, इंपोर्टर के लिए भी विन विन सिचुएशन होता है, साथ ही साथ यहां बैंक के लिए भी विन विन सिचुएशन होता है, क्योंकि बैंक को यहां पर कमीशन मिलता है, ठीक है। Document in accordance with LC, negotiating bank will make the payment to the exporter. ये हो, अभी देखिए, अभी यहां पर बहुत सारे अलग-अलग बैंक्स आएंगे, नेगोशिएटिंग बैंक हो गए, एडवाइजिंग बैंक हो गए, फिर उस बाद कंफर्मिंग बैंक हो गए, रीइंबर्सिंग बैंक होंगे। तो इन सभी के बारे में भी हम लोग डिस्कस करेंगे एक एक करके, ठीक है। तो यहां पर यह बोल रहा है कि नेगोशिएटिंग बैंक उसको पेमेंट कर देगा एक्सपोर्टर को, ठीक है। अब हम लोग बढ़ते हैं आगे, ये हमने एडवांटेज देखा। अब हम लोग देखते हैं कि कौन-कौन सा पार्टीज है जो LETTER OF CREDIT में इन्वॉल्व होते हैं। जैसा मैंने आपको प्रोसेस बताया, ठीक है। प्रोसेस में क्या होता है कि मान लीजिए यहां पर एक एप्लीकेंट है, ठीक है, और यहां पर एक एक्सपोर्टर है। एप्लीकेंट कौन होते हैं? जो इंपोर्टर हैं। ये इनको गुड्स चाहिए, इनको जब गुड्स चाहिए तो ये क्या करते हैं, ये अपने बैंक को अप्रोच करते हैं। इस बैंक को बोलते हैं इशूइंग बैंक। ये इसको अप्रोच करेंगे बैंक को कि बॉस आप एक काम करो, आप मेरे, आप मेरे लिए LC ओपन कर दो। किसके बिहाफ में?
आप LC ओपन करो एक्सपोर्टर के बिहाफ में, ये एक्सपोर्टर के बिहाफ में LC ओपन होगा और साथ ही साथ आप उसको भेज दो। लेकिन ये जो, जो बैंक है ना, जो LC इशू कर रहा है, इशूइंग बैंक इसको बोलते हैं, ये डायरेक्टली इस, इस LC को एक्सपोर्टर को नहीं भेजेगा, डायरेक्टली नहीं भेजने जा रहा है ये, ठीक है। ये क्या करेगा, ये यहाँ के किसी बैंक को कॉन्टेक्ट करेगा। अभी एक्सपोर्टर मान लीजिए यूएस में है, तो ये डायरेक्टली इस एक्सपोर्टर को नहीं भेजने जाएगा, ये यूएस का एक बैंक से कंसल्ट करेगा, जिस बैंक के साथ में इस बैंक का अच्छा टाई अप होगा, अच्छा लिंक होगा, ठीक है। मतलब ये, ये जो, जो, जो बैंक LC इशू कर रहा है, ये इस बैंक के ऊपर में ट्रस्ट कर सकता है। तो ये इसको बोलेगा कि बॉस मेरा एक कस्टमर है जिसने LC ओपन किया है आपके एक कस-, इस कस्टमर के बिहाफ पे। तो ये एडवाइजिंग बैंक क्या करता है, ये एडवाइजिंग बैंक फिर, ये एडवाइजिंग बैंक ये एक्सपोर्टर को अपडेट करेगा। पहले तो ये पूरे के पूरे LETTER OF CREDIT को ऑथेंटिकेट करेगा कि सब कुछ सही है कि नहीं है, सारा जो रिक्वायरमेंट है सब कुछ सही है कि नहीं। उसके बाद इसको ऑथेंटिकेट करे, ऑथेंटिकेट करके एक्सपोर्टर को एडवाइस करेगा कि आपके नाम पर एक LC आया है। तो अगर उस केस में उस बाद एक्सपोर्टर क्या करेगा, एक्सपोर्टर उसको सारा का सारा टर्म्स कंडीशंस को फुलफिल करने के बाद में गुड्स को डिस्पैच कर देगा इंपोर्टर के तरफ में, और इसका जो डॉक्यूमेंट है वो डॉक्यूमेंट वापस जा करके ये दे देगा नेगोशिएटिंग बैंक को। यहां नेगोशिएटिंग बैंक का रोल आता है। हो सकता है कि ये एडवाइजिंग बैंक और ये नेगोशिएटिंग बैंक सेम हो, बिल्कुल हो सकता है, लेकिन ऐसा भी हो सकता है कि एडवाइजिंग बैंक अलग हो और नेगोशिएटिंग बैंक अलग हो। तो उस केस में जो डॉक्यूमेंट ये देगा वो नेगोशिएटिंग बैंक को देगा। देखिए अभी नेगोशिएटिंग बैंक का नेगोशिएशन का मतलब क्या होता है कि बॉस अपने किसी, हम लोग आपस में बात करते हैं और कुछ एक ऐसे सिचुएशन में आते हैं जहां पर दोनों के लिए ही विन विन सिचुएशन हो। तो यहां पर एक्सपोर्टर तो सामान भेज दिया, लेकिन उसको पैसा का जरूरत है, इसको डॉलर चाहिए, और इसके पास में क्या है, इसके पास में डॉक्यूमेंट है। तो ये अभी इसको एक्सपोर्टर को क्या लगता है कि यार इतना दिन वेट करने से अच्छा है कि आप एक काम करो, आप इस डॉक्यूमेंट के अगेंस्ट में, ये डॉक्यूमेंट के अगेंस्ट, ये नेगोशिएटिंग बैंक को बोलता है कि आप इस डॉक्यूमेंट के अगेंस्ट में मुझे पेमेंट कर दो, आप भले हो तो उस पेमेंट, उस डॉलर में से कुछ कमीशन अपना काट लो, आप भले मुझे जहां पर मुझे थाउजेंड डॉलर्स मिलने हैं, आप मुझे थाउजेंड डॉलर्स की जगह में नाइन हंड्रेड डॉलर्स ही दे दो, हंड्रेड डॉलर्स आप रख लो, आपका काम आप समझ लो। उसके बाद सारा का सारा लाइबिलिटी, सारा का सारा जिम्मेदारी अब आ जाता है नेगोशिएटिंग बैंक पर। ये अपना का पूरा का पूरा ये पलड़ा अपना साफ कर लिया एक्स, एक्सपो, जो एक्सपोर्टर है, इसको पेमेंट मिल गया, ये इसने गुड्स को भेज दिया। अब ये जो नेगोशिएटिंग बैंक है वो नेगोशिएटिंग बैंक ये LC इशूइंग बैंक के साथ में कॉन्टेक्ट करेगा, इसको डॉक्यूमेंट भेजेगा, डॉक्यूमेंट भेजेगा और ये इसको पेमेंट करेगा, जो LC इशूइंग बैंक है इसको पेमेंट करेगा। अभी डॉक्यूमेंट जब LC इशूइंग बैंक को मिल जाएगा तो LC इशूइंग बैंक ये डॉक्यूमेंट इंपोर्टर के हाथ में देगा और साथ ही साथ इससे पेमेंट भी ले लेगा। अभी इंपोर्टर का ये डॉक्यूमेंट आने के बाद में ये वहां पर पोर्ट में जाकर के ये डॉक्यूमेंट को दिखा करके सब कुछ करके इस गुड्स को डिस्पैच कर सकता है। ये एक बेसिक सा फ्लो चार्ट है जो मैं अभी बहुत अच्छे तरीके से भी आपको इस वीडियो में आगे समझाऊंगा। तो ये जस्ट मैंने आपको बताया कि कौन-कौन से पार्टिसिपेंट्स इन्वॉल्व हो सकते हैं जब LETTER OF CREDIT का प्रोसेस चल रहा होता है। अब हम लोग देखते हैं कि एक एक करके कि कौन-कौन से पार्टिसिपेंट्स हैं।
देखिए main parties to LC letter of credit, सबसे पहले कौन आते हैं? सबसे पहले एप्लीकेंट। जैसे मैंने आपको बताया था एप्लीकेंट कौन होते हैं? एप्लीकेंट वो होते हैं जिनको गुड, गुड्स का जरूरत है, जिसको माल चाहिए। अभी उसको माल चाहिए तो जाहिर सी बात है उसको, उसको अप्रोच करना पड़ेगा बैंक को कि बॉस मुझे ये माल चाहिए, तो आप, आप एक काम करो, आप मेरे लिए माल मंगवा दो, मैं आपको पेमेंट कर दूंगा माल आने के बाद में। तो वो एप्लीकेंट अपने बैंक को अप्रोच करता है। तो यही है एप्लीकेंट जिसको बायर बोलते हैं, जिसको इंपोर्टर बोलते हैं। On whose request LC is opened, क्योंकि एप्लीकेंट के रिक्वेस्ट में ही जो LC इशूइंग बैंक है उसने LC ओपन किया। दूसरा कौन आते हैं? दूसरा है issuing bank. Applicant issuing bank, इसको इशूइंग बैंक बोलते हैं या या ओपनिंग बैंक बोलते हैं। तो इशूइंग बैंक का रोल क्या होता है? वो होते हैं the bank, ये बैंक जो बायर है, जो इंपोर्टर है या जो बायर है, जो भी आप बोलिए, इसका जो बैंक होता है जो LC को ओपन करते हैं, इसको बोलते हैं इशूइंग बैंक। ठीक है, अभी आता है एडवाइजिंग बैंक, क्योंकि जो इशूइंग बैंक है ये डायरेक्टली एक्सपोर्टर को कॉन्टेक्ट नहीं कर रहा है, ये बीच में एडवाइजिंग बैंक के पास में जा रहा है। तो एडवाइजिंग बैंक कौन हुए? Who acts as an agent of issuing bank, क्योंकि ये इसका एजेंट की तरह काम कर रहा है। जो एडवाइजिंग बैंक है वो इशूइंग बैंक का एजेंट की तरह काम कर रहा है। एंड ऑथेंटिकेट्स द LC, और वो LC को ऑथेंटिकेट भी करता है, लेकिन उसको अगर केवल वो ऑथेंटिकेट कर रहा है और ये बैंक केवल एडवाइजिंग बैंक की तरह काम कर रहा है, तो वो ये भी करता है but without any engagement of payment, कि मैं पेमेंट का कोई गारंटी आपको नहीं देता हूं, मैं केवल आपको एडवाइस कर रहा हूं। लेकिन अगर यही एडवाइजिंग बैंक आपका नेगोशिएटिंग बैंक है तो साथ ही साथ वो उसको कंफर्मेशन भी देता है कि ठीक है मैं आपको पेमेंट भी करूंगा, क्योंकि नेगोशिएट भी उसको उसी के साथ में करना है। तो एडवाइजिंग बैंक हमने देखा। नेक्स्ट कौन है? बेनिफिशियरी। बेनिफिशियरी इसमें LETTER OF CREDIT में कौन होता है? जो एक्सपोर्टर होता है, क्योंकि ये जो LETTER OF CREDIT ओपन किया गया है ये एक्सपोर्टर के नाम पे ही किया गया है, तो फाइनली ये LETTER OF CREDIT जाना है एक्सपोर्टर के पास में, तो इसी के लिए इसका बेनिफिशियरी होता है एक्सपोर्टर। ठीक है, नेक्स्ट है इसमें कौन? नेगोशिएटिंग बैंक। नेगोशिएटिंग बैंक जैसे मैंने आपको बताया कि जो LC इशूइंग बैंक है वो एडवाइजिंग बैंक को कॉन्टेक्ट करता है, एडवाइजिंग बैंक एक तरह से इसका एजेंट हो गया LC इशूइंग बैंक का। तो अभी ये एडवाइजिंग बैंक हो सकता है कि साथ ही साथ ये नेगोशिएटिंग बैंक भी हो, दोनों का दोनों रोल यही बैंक एक, एक साथ कर रहा हो। ठीक है, तो नेगोशिएटिंग बैंक क्या होता है? The bank, the bank exporters bank. Exporters bank का मतलब देखिए अभी जो नेगोशिएटिंग बैंक होंगे ना, ये नेगोशिएटिंग बैंक ये होंगे जो एक्सपोर्टर के कंट्री में होंगे, क्योंकि इंपोर्टर यहां पर है और ये इंडिया में है, तो ये यहां से कॉन्टेक्ट कर रहा है नेगोशिएटिंग बैंक को, और नेगोशिएटिंग बैंक कोई ऐसा बैंक होना है जो कि एक्सपोर्टर के कंट्री में होता है और ये एक्सपोर्टर उस पर ट्रस्ट कर सकता है, बट ठीक है वो नेगोशिएटिंग बैंक जो मुझे बोल रहा है वो मैं उस पर ट्रस्ट कर सकता हूं। तो इसी के लिए ये नेगोशिएटिंग बैंक ये एक एक्सपोर्टर का बैंक होता है, एक्सपोर्टर जिस कंट्री में वहां का बैंक होता है, who negotiates the document and make the payment to exporter. ये एक्सपोर्टर के साथ में नेगोशिएशंस करता है, उसका डॉक्यूमेंट ले लेता है जब वो गुड्स को भेज देता है एक्सपोर्टर से, और उसके अगेंस्ट में उसको पेमेंट वहीं पे कर देता है कि एक्सपोर्टर भी खुश हो गया यार कि चलो उतना दिन वेट करने से अच्छा मेरा नुकसान हो रहा था, थोड़ा कम पैसा ही सही लेकिन मुझे पेमेंट तो मिल गया, चलो अब, अब अपने नेक्स्ट डील पे टारगेट करते हैं। ये हो गया नेगोशिएटिंग बैंक। उसके बाद आता है कंफर्मिंग बैंक। ठीक है, अभी देखिए कंफर्मिंग बैंक का केस में क्या होता है ना कि जो, अ, मान लीजिए कि इंपोर्टर ने रिक्वेस्ट दिया, उसको एक्सपोर्टर तक LC मिल गया, और जो एडवाइजिंग बैंक है वो उसको एडवाइजिंग बैंक जो है वो एक्सपोर्टर को एडवाइस भी कर दिया। अभी एक्सपोर्टर को ना ये कंफर्मेशन नहीं मिल पा रहा है कि यार मेरे को पेमेंट 100% मिल ही जाएगा, तो ये एक एक्स्ट्रा रिक्वेस्ट करता है, ये एक रिक्वेस्ट करता है LC इशूइंग बैंक के पास में ही रिक्वेस्ट करेगा कि आप मुझे एक्स्ट्रा कुछ और कंफर्मेशन दो तभी मैं जा करके गुड्स को भेजूंगा, आप मुझे इसका कंफर्मेशन दो एक्स्ट्रा कि पेमेंट मुझे मिल ही जाएगा, एक्स्ट्रा कंफर्मेशन मांगता है। तो उस केस में एक LC इशूइंग बैंक क्या करता है, इसका दूसरा एक एजेंट रहता है, ये नॉर्मली एक्सपोर्टर के कंट्री का ही कोई दूसरा बैंक रहता है, वो होता है कंफर्मिंग बैंक। मतलब कि ये कंफर्मिंग बैंक अब कंफर्म कर रहा है एक्सपोर्टर को कि बॉस आप टेंशन मत लो, आप उसको गुड्स को भेजो, पेमेंट कंफर्म होने का 100% गारंटी मैं आपको देता हूं। अब आप यहां पर देखो कि जो, जो पेमेंट का जो लाइबिलिटी है वो यहां से उठ करके, अगर ये इसके पास में था पहले तो यहां से उठ करके अब लाइबिलिटी चला गया है कंफर्मिंग बैंक के पास में, क्योंकि अब कंफर्मिंग बैंक इस चीज को कंफर्म कर रहा है एक्सपोर्टर को कि आप टेंशन मत लो, आप 100% इसका गुड्स को डिस्पैच करो, पेमेंट का गारंटी मैं आपको देता हूं। और ये इशूइंग बैंक का एक तरह से एजेंट होता है ये कंफर्मिंग बैंक, और इन रिटर्न ये कंफर्मिंग बैंक क्या करेगा, ये इशूइंग बैंक से अपना पेमेंट क्लियर कर लेगा। तो ये हो गया confirming bank who undertakes to pay on behalf of the issuing bank. ये इशूइंग बैंक का बिहाफ में पेमेंट करता है, ये अंडरटेक करता है इस चीज को कि मैं आपको दूंगा, adding its guarantee to pay when asked for. और ये साथ ही साथ गारंटी भी देता है कि जब भी कभी पैसा मांगा जाएगा, टर्म्स एंड कंडीशंस फुलफिल हो जाएंगे, मैं आपको 100% पेमेंट करूंगा। ये हो गया कंफर्मिंग बैंक। नेक्स्ट आता है हमारा रीइंबर्सिंग बैंक, जो मैं आपको बता रहा था कि रीइंबर्सिंग बैंक। अभी क्या होता है कि रीइंबर्सिंग बैंक के केस में कि, अ, यहां से एप्लीकेंट ने इशू कराया LC, LC इशूइंग बैंक ने LC इशू भी कर दिया, ये इसको भेज दिया, यहां पर एडवाइजिंग बैंक बोलिए या फिर नेगोशिएटिंग बैंक बोलिए, और यहां पर वो एक्सपोर्टर के पास में आना है। तो अभी क्या होता है कि यहां पर ये नेगोशिएट हो चुका है, डॉक्यूमेंट नेगोशिएट हो चुका है और यहां पर पेमेंट एक्सपोर्टर को मिल गया है। लेकिन अभी ये जो बैंक होता है ना, एडवाइजिंग बैंक या नेगोशिएटिंग बैंक, ये अब इसका काम क्या है कि ये डॉक्यूमेंट भेजेगा LC इशूइंग बैंक को और इससे पेमेंट लेगा। तो यहां पर इसको कुछ काफी दिन वेट करना पड़ता है कि बॉस ठीक है चलो मैं वेट करता हूं, ये इसके पास डॉक्यूमेंट जाएगा, पेमेंट आ जाएगा। तो उस केस में ये एडवाइजिंग बैंक या नेगोशिएटिंग बैंक क्या करता है, ये उसको बोलता है इशूइंग बैंक को, LC इशूइंग बैंक को कि बॉस आप मुझे अभी का अभी इसको पेमेंट करवा दो, और मैं आपको डॉक्यूमेंट अभी तुरंत इसको भेज दे रहा हूँ, मैं वेट नहीं कर सकता हूँ। तो उस केस में ये LC इशूइंग बैंक क्या करेगा, इसका एक और लिंक रहेगा वहाँ पर दूसरे किसी बैंक के साथ में, और ये जो बैंक रहता है ये नॉर्मली इसी बैंक का कोई दूसरा ब्रांचेस या कोई और बैंक हो सकता है जो, जो जिसके साथ इसका अच्छा टाई अप है। तो ये बैंक इसको क्या बोलता है कि बॉस आप एक काम करो, आप इन दोनों को जो भी है, ये दोनों अगर सेम बैंक है तो आप इनको पेमेंट कर दो और मैं आपको पेमेंट कर देता हूँ। तो यहाँ पर ये इसको रीइंबर्स कर रहा है, ये जो बैंक है ना ये इसको रीइंबर्स कर रहा है, इसी के लिए इसको रीइंबर्सिंग बैंक बोलते हैं। ठीक है, तो रीइंबर्सिंग बैंक कौन होते हैं? Who reimburses the negotiating bank और कंफर्मिंग बैंक। देखिए अभी कंफर्मिंग बैंक भी हमने यहाँ पर देखा था, तो ये जो, ये जो बन, ये जो बैंक है ना, ये एडवाइजिंग बैंक भी हो सकता है, ये नेगोशिएटिंग बैंक भी हो सकता है, और यही बैंक कंफर्मिंग बैंक भी हो सकता है, और किसी किसी केस में यही बैंक आपका रीइंबर्सिंग बैंक भी हो सकता है। मतलब यही बैंक आपका चारों का चारों बैंक हो सकता है, reimbursing bank, confirming bank, advising bank, negotiating bank. ठीक है, तो ये हमने रीइंबर्सिंग बैंक के बारे में समझा। अभी देखिए क्या है कि advising bank, confirming bank, negotiating bank and even the reimbursing bank could be the same and only one. जैसे मैंने आपको बताया कि वो सभी, सभी के सभी एक ही बैंक हो सकते हैं। अब हम लोग बढ़ते हैं आगे, फ्लो चार्ट, ये सबसे इंपॉर्टेंट है, इसको बहुत ध्यान से देखिए, एक बार में पूरा आपका पूरा LC का कंसेप्ट आपका क्लियर हो जाएगा। जैसे मैंने आपको बताया, सॉरी, हाँ यहां पर तक, यहां, यहां तक ठीक है, ठीक है। जैसा मैंने आपको बताया था, ये एप्लीकेंट हो गया, ठीक है, ये एप्लीकेंट हो गया। ये एप्लीकेंट कौन हो गया? इंपोर्टर, जिसको गुड्स का जरूरत है, जिसको माल चाहिए, ठीक है। तो अभी ये क्या करेगा, ये अपने इशूइंग बैंक को, जो इसका बैंक होगा, जो ये जो एप्लीकेंट है इसका जो बैंक है, इसका बैंक ये है यहाँ के केस में, तो ये अपने इशूइंग बैंक को कांटेक्ट किया कि बॉस मुझे LC ओपन कर दो और मुझे वो LC किसी को भेजवा करके, जिसका डिटेल मैं आपको दे रहा हूं वो LC उसके नाम पे ओपन हो रहा है, होना है, आप उसको भेज दो और मुझसे, मुझे उससे सामान मंगवा दो, ठीक है। तो ये applies for LC, LC apply किया एप्लीकेंट। अभी इशूइंग बैंक क्या किया, इशूइंग बैंक LC को ओपन करके उसको भेज दिया, ओपन एंड सेंड LC. किसको भेजा? वो यहाँ के एक बैंक को भेजा। वो यहाँ का ये जो एक बैंक है ये एडवाइजिंग बैंक आप मान के चलिए अभी, क्योंकि अभी हम लोग नेगोशिएटिंग बैंक को नहीं मान के चल रहे, ठीक है। एडवाइजिंग बैंक को भेजा। ये एडवाइजिंग बैंक क्या, क्या करेगा, इसको ऑथेंटिकेट करेगा LC को। ये एडवाइजिंग बैंक उसी कंट्री में है जिस कंट्री में एक्सपोर्टर है। एक्सपोर्टर यहाँ कौन हो गया, ये बेनिफिशियरी, जो LETTER OF CREDIT का जो बेनिफिशियरी हो गया ये इसका एक्सपोर्टर हो गया, ठीक है। तो ये उसी कंट्री में ये एडवाइजिंग बैंक, तो ये एडवाइजिंग बैंक बहुत अच्छे से पूरा स्क्रूटनी करेगा LETTER OF CREDIT का और उसको ऑथेंटिक, ऑथेंटिकेट करेगा और फिर इसको एडवाइस करेगा एक्सपोर्टर को कि बॉस आप गुड्स को भेज सकते हो, ये टर्म्स एंड कंडीशंस है इसका। एक्सपोर्टर को लगा कि भाई चलो सब कुछ ठीक है, वो क्या करेगा, वो तुरंत में गुड्स को शिप, शिपिंग कर देगा। ये शिपिंग हो गया, ये पहुंच रहा है उसके पास में। साथ ही साथ वो क्या करेगा, इसके अगेंस्ट में जो जो भी डॉक्यूमेंट्स हैं बेनिफिशियरी के, ये एक्सपोर्टर के पास में, ये डॉक्यूमेंट ये जमा करवा देगा इसी बैंक को। देखिए अगर ये सेम बैंक एडवाइजिंग बैंक है तो ये इसी बैंक को जमा करवाएगा डॉक्यूमेंट, और अगर ये एडवाइजिंग बैंक अलग है और नेगोशिएटिंग बैंक अलग है तो एडवाइजिंग बैंक का काम यहां पर फिर हट गया। अब यहां पर काम आ जाएगा नेगोशिएटिंग बैंक का, तो ये डॉक्यूमेंट जाएगा नेगोशिएटिंग बैंक के पास में। और अगर ये बैंक सेम है, जो एडवाइजिंग है और नेगोशिएटिंग बैंक दोनों सेम है, तो ये वापस ये डॉक्यूमेंट इसको दे देगा, ये इसको डॉक्यूमेंट देगा और डॉक्यूमेंट के अगेंस्ट में ये जो बैंक है ये इसको पेमेंट कर देगा। एक्सपोर्टर को पेमेंट मिल चुका है, एक्सपोर्टर खुश हो गया, भाई मैंने सामान भेज दिया, मुझे पेमेंट मिल गया, अब आप लोग आपस में सलट लो, क्योंकि मेरा जो काम था, मेरा जो रोल था वो मैंने कर दिया, मुझे पेमेंट मिल गया। अब ये डॉक्यूमेंट आ जाता है ये इस बैंक के पास में, जो एडवाइजिंग बैंक भी यही है और नेगोशिएटिंग बैंक भी यही है। अभी ये बैंक क्या करेगा, ये बैंक इस डॉक्यूमेंट को पूरा अच्छे से स्क्रूटनी करके सब कुछ करके ये पेमेंट कर चुका है। अब इस डॉक्यूमेंट को ये भेज देगा LC इशूइंग बैंक को। अभी LC इशूइंग बैंक को ये भेजेगा और LC इशूइंग बैंक इसको पेमेंट रिलीज कर देगा। तो अभी ये पेमेंट मिल चुका है इस बैंक को, जो, जो एडवाइजिंग बैंक और नेगोशिएटिंग बैंक है उसको पेमेंट मिल चुका है। अभी डॉक्यूमेंट आ गया LC इशूइंग बैंक के पास में, तो LC इशूइंग बैंक अब क्या करेगा, ये डॉक्यूमेंट देगा इस इंपोर्टर को और अपना पेमेंट अब उससे वसूल कर लेगा। ठीक है, उससे पेमेंट ले लिया, मतलब कि अब ये डॉक्यूमेंट पहुंच चुका है एप्लीकेंट जो इंपोर्टर उसके पास में। अब ये क्या करेगा, ये डॉक्यूमेंट को लेकर के पोर्ट पे जाएगा और अपना जो भी इसका सामान है, माल है, वहां से उसको छुड़वा लेगा। ये LC का एक कॉमन सा प्रोसेस हुआ। ठीक है, अभी देखिए प्रॉब्लम कहां पर आता है। प्रॉब्लम तब आता है जब मान के चलिए कि बेनिफिशियरी जो यहां पर है, ये बेनिफिशियरी जो है, ये जो बेनिफिशियरी है, ये बोलता है कि बॉस देखिए मुझे इस बैंक के, के बात पे भरोसा नहीं हो रहा है, ये, ये आप मुझे एक और कोई कंफर्मेशन दो, मुझे कंफर्मेशन दो इन दो, इसके अलावा, तभी जाकर के मैं इस ट्रांजैक्शन को एग्जीक्यूट करके सामान को भेजूंगा यहां से। ठीक है, तो ये LC इशूइंग बैंक का एक एजेंट होता है, ये होता है कंफर्मिंग बैंक, ये जो कंफर्मिंग बैंक है। ठीक, तो ये कंफर्मिंग बैंक क्या करता है, ये कंफर्मिंग बैंक एक्सपोर्टर को कंफर्म करता है कि आप पेमेंट का टेंशन मत लो, मैं आपको डेफिनेट कंफर्मेशन देता हूं कि 100% पेमेंट आपको मिलेगा। तो ये कंफर्मिंग बैंक का रोल हो गया, जो एक LC इशूइंग बैंक का एक एजेंट रहता है। ठीक है, तो उस केस में ये बेनिफिशियरी एक्सपोर्ट कर देता है यहां से सामान को, और ये अब पूरा का पूरा लायबिलिटी शिफ्ट हो गया कंफर्मिंग बैंक के में। तो कंफर्मिंग बैंक फिर इसको पेमेंट करेगा और ये पेमेंट वसूल कर लेगा LC इशूइंग बैंक से। ये कंफर्मिंग बैंक का केस में आ गया। ठीक है, अभी मान के चलिए कि कंफर्मिंग बैंक का रोल नहीं है। अभी मान के चलिए कि ये जो बेनिफिशियरी है ये डॉक्यूमेंट इसको दे दिया, ठीक है, जो एडवाइजिंग बैंक और नेगोशिएटिंग बैंक दोनों एक ही, उसको दे दिया और उससे पेमेंट ले लिया, पेमेंट मिल गया है एक्सपोर्टर को। अभी जो यहाँ पर जो डॉक्यूमेंट एडवाइजिंग और नेगोशिएटिंग बैंक के पास में है, इसको वेट करना पड़ेगा कि ये डॉक्यूमेंट भेजेगा तब जाकर के इसको पेमेंट रिलीज होगा। तो ये एडवाइजिंग और नेगोशिएटिंग बैंक ये इशूइंग बैंक को कॉन्टेक्ट करता है कि बॉस मैं इतना दिन वेट नहीं कर सकता हूं, आप मुझे पेमेंट अभी कभी करवा दो, मुझे पैसों का जरूरत है या कुछ भी एक्स वाई जेड रीजन के कारण। तो ये LC इशूइंग बैंक क्या करता है, इसका एक और एजेंट है जो यहाँ पे इसको रीइंबर्सिंग बैंक बोलते हैं। ये रीइंबर्सिंग बैंक को बोलता है कि बॉस आप एक काम करो, आप इतना पैसा इस डिटेल को चेक करके, सब कुछ चेक करके आप इस पार्टी को, आप इस बैंक को पेमेंट कर दो। तो ये, ये रीइंबर्सिंग बैंक इसी के लिए इसका नाम दिया गया है कि ये पहले इसको पेमेंट कर देगा और उसके बाद में ये, ये LC इशूइंग बैंक इसको रीइंबर्स करेगा। ठीक है, रीइंबर्समेंट मतलब समझते हैं ना, अभी सपोज कीजिए कि आप कहीं, आप कभी कोई, कोई मेडिकल एक्सपेंसेस आप कर दिए हैं तो होता है कि भाई आप अभी अपना पॉकेट से लगा दो, बाद में बैंक आपको रीइंबर्स कर देगा। तो उसी तरह से कि ये, ये पेमेंट जो ये लोग मांग रहा है, ये, ये बैंक जो मांग रहा है, एडवाइजिंग बैंक और नेगोशिएटिंग बैंक, ये इस पेमेंट को आप इसको दे दो और मैं आपको रीइंबर्स कर दूंगा। तो ये रीइंबर्स कर दिया। तो ये पूरा का पूरा LC का चार्ट है, वर्क फ्लो है। इसको ना दिमाग में एकदम फिट कर लीजिए कि किस तरह से एप्लीकेंट LC खुलवा रहा है, इशूइंग बैंक को बोल रहा है, इशूइंग बैंक LC खोल करके एडवाइजिंग बैंक को दे दे रहा है। अगर एडवाइजिंग बैंक और नेगोशिएटिंग बैंक हो सकता है सेम हो, हो सकता है एडवाइजिंग बैंक, नेगोशिएटिंग बैंक और कंफर्मिंग बैंक सेम हो, हो सकता है advising bank, negotiating bank, confirming bank और रीइंबर्सिंग बैंक सेम हो, ऐसा भी पॉसिबिलिटी है। ठीक है, तो यहां इसको भिजवा दिया। अभी एडवाइजिंग बैंक और नेगोशिएटिंग बैंक इसको पूरा, एडवाइजिंग बैंक इसको पूरा ऑथेंटिकेट करके सब कुछ चेक करके ये एक्सपोर्टर को देगा। एक्सपोर्टर उसके, उसके अकॉर्डिंग अपना काम करेगा और सामान को भिजवा देगा और डॉक्यूमेंट को इसको दे देगा और इससे पेमेंट ले लेगा। पेमेंट मिल गया इसको। अभी डॉक्यूमेंट आ गया है इसके पास में, क्योंकि यही बैंक एडवाइजरी बैंक और नेगोशिएटिंग बैंक है। अभी ये डॉक्यूमेंट को पूरा सही से इसको चेक करके इसको पेमेंट कर चुका है। अभी ये बैंक क्या करेगा, LC इशूइंग बैंक को भेजेगा डॉक्यूमेंट और LC इशूइंग बैंक इसको पेमेंट रिलीज कर देगा। अभी डॉक्यूमेंट आ गया LC इशूइंग बैंक के पास में। अब LC इशूइंग बैंक इस डॉक्यूमेंट को देगा बेनिफिशियरी, सॉरी एप्लीकेंट को, जो इसने LC, LC खुलवाया है, और उससे पेमेंट ले लेगा। तो ये डॉक्यूमेंट अब ले जा करके ये पोर्ट में जा करके अपना सामान को छुड़वाएगा उससे। तो ये पूरा का पूरा letter of credit का चार्ट है, वर्क फ्लो है। इसको दिमाग में एकदम फिट कर लीजिए। ठीक है, कोई भी कंफ्यूजन होने से आप मेरे कमेंट सेक्शन में प्लीज मुझे लिखिए, मैं उसको फिर क्लेरिफाई करूंगा, लेकिन एकदम हर एक स्टेप को दिमाग में फिट करके रख लीजिए। हम लोग बढ़ते हैं आगे। नेक्स्ट क्या है, TypesOfLC. किस किस टाइप का LC हो सकता है? LC बहुत तरह का होता है। अभी किस किस टाइप का होता है ये हम लोग देखते हैं। देखिए सबसे पहला है रिवोकेबल LC. रिवोकेबल का LC मतलब कि रिवोक, जो अभी होता है ना कि भाई रिवोक, जिसको रिवोक किया जा सकता है, मतलब जिसको वापस बुलाया जा सकता है, जिसको वापस किया जा सकता है। तो ये भी LC वही है।
An LC which can be amended, इस LC को कभी भी अमेंड किया जा सकता है और इवन कैंसिल, इसको कैंसिल भी किया जा सकता है by the issuing bank without prior notice to the beneficiary before negotiation. Issuing bank हमने यहाँ पर, ये हमने यहाँ पर एप्लीकेंट देखा था, इशूइंग बैंक हमने यहाँ पर देखा था, ये यहाँ पर हमारा एडवाइजिंग बैंक आया था और नेगोशिएटिंग बैंक आया था और यहाँ पर एक्सपोर्टर था। तो ये बोल रहा है कि ये LC इशूइंग बैंक जिसने LC को इशू किया है ये कभी भी इस LC को कैंसिल कर सकता है। Prior notice to the beneficiary before negotiation. ये, ये जो बेनिफिशियरी है ये अभी अपना सामान को यहाँ से भेज दिया है, ठीक है, और अब ये इस बैंक को अप्रोच कर रहा है नेगोशिएशन के लिए। तो अभी आप सपोज कीजिए कि ये जो बेनिफिशियरी है, जो एक्सपोर्टर है, इसने सामान को ठीक भेजा है और उसके बाद में ये LC इशूइंग बैंक इस LC को कैंसिल कर दिया। अभी कैंसिल कर दिया तो इसका ऊपर में कोई लायबिलिटी नहीं है। अब ये इसको क्लेम करते रह जाएगा एक्सपोर्टर, एडवाइजिंग बैंक को, नेगोशिएटिंग बैंक को, इसको कुछ नहीं मिलने जा रहा है और ये सामान भेज चुका है। तो ये कितना बड़ा रिस्क है इस एक्सपोर्टर के ऊपर में, आप समझिए। इसी के लिए बोला जाता है कि जो एल, जो रिवोकेबल LC होता है अब ये नहीं चलता है, इसको बंद कर दिया गया है, क्योंकि इसको कभी भी अमेंड किया जा सकता था, कभी भी इसको कैंसिल किया जा सकता था इशूइंग बैंक के द्वारा, और वो नेगोशिएशन होने से पहले, ठीक है। This is not a good LC for exporter, क्योंकि एक्सपोर्टर के लिए तो ये बहुत बड़ा रिस्क हो जाएगा ना कि भाई उसने सामान को तो भेज दिया, अब जब ये नेगोशिएटिंग करने के लिए जा रहा है नेगोशिएशन बैंक के पास में, तो पता चल रहा है कि ये LC इशूइंग बैंक LC को कैंसिल कर चुका है। तो UCPDC 600 does not recognise revocable LC। अभी जो यूसीपीडीसी जो मैंने आपको बताया, यूसीपीडीसी 600, ये रिवोकेबल LC को रिकॉग्नाइज ही नहीं करता है, क्योंकि ये नहीं होना चाहिए, ये बहुत बड़ा रिस्क है एक्सपोर्टर के लिए, तो बहुत बड़ा रिस्क है ये, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट हमारा है इररिवोकेबल LC, मतलब ऐसा LC जिसको रिवोकेट, जिसको रिवोक नहीं किया जा सकता है, यही LC अभी एक्चुअली चलता है, ठीक है। Irrevocable LC, here issuing bank gives firm confirmation, firm commitment. जो LC इशूइंग बैंक है, यहां पर हमने इशूइंग बैंक देखा था, ये 100% कमिटमेंट देता है कि आप टेंशन मत लीजिए, पेमेंट तो आपको मिलना ही मिलना है, अगर स-, अगर आप सारे के सारे टर्म्स एंड कंडीशंस के अकॉर्डिंग अपना माल को वहां से डिस्पैच करते हो, ठीक है। तो here issuing bank gives firm commitment which is definite, absolute and irrevocable undertaking to honour the obligation. Now all the LCs are irrevocable. अभी जितने भी LCs खुलते हैं सभी के सभी इररिवोकेबल होते हैं, कोई रिवोकेबल LC नहीं होता है। नेक्स्ट क्या है, इररिवोकेबल कंफर्म्ड LC, मतलब इररिवोकेबल तो है ही है, साथ ही साथ और एक कंफर्मेशन, मतलब कि वो इररिवोकेबल है, वो कंफर्मेशन दे रहा है, उसका ऊपर भी एक उसको कंफर्मेशन मिल रहा है, double confirmation. And LC where another bank, एक ऐसा LC जहां पर कोई तीसरा, मतलब ये एक बैंक तो यही है जो LC को इशू कर रहा है, इशूइंग बैंक, अभी इसके अलावा एक और बैंक है जो ये तो उसको कंफर्म कर ही रहा है, ये भी इसको कंफर्म कर रहा है, ठीक है। And LC where another bank known as negotiating bank, ये हमने देखा था कि एडवाइजिंग बैंक और नेगोशिएटिंग बैंक हो सकता है दोनों सेम हो, तो ये नेगोशिएटिंग बैंक भी इसको कंफर्म कर रहा है, adding its confirmation at the request of issuing bank. तो फिर अभी क्या है कि इसने पहले रिक्वेस्ट किया, अभी इसके रिक्वेस्ट के ऊपर में फिर एक दूसरा बैंक आया, ये हो गया दूसरा बैंक नेगोशिएटिंग बैंक, फिर इसने इसको रिक्वेस्ट किया। तो अभी जब इसने रिक्वेस्ट किया तो पूरा का पूरा लायबिलिटी इसको, मतलब लास्ट में जो अपना 100% कमिटमेंट दे रहा है पूरा का पूरा लायबिलिटी उसके ऊपर में शिफ्ट हो जाता है। अभी अगर ये नेगोशिएटिंग बैंक के ऊपर में मान लीजिए कि कंफर्मिंग बैंक अपना कंफर्मेशन दे रहा है फिर से कोई और, तो 100% लायबिलिटी कंफर्मेशन बैंक के ऊपर में शिफ्ट हो जाता है। ठीक है, final obligation to honour the commitments now shifted to confirming bank. तो जो लास्ट में अपना कंफर्मेशन दे रहा है, फाइनल जो कमिटमेंट दे रहे हैं, वो ऑब्लिगेशंस उस बैंक के ऊपर में शिफ्ट हो जाता है। अब हम लोग बढ़ते हैं आगे, नेक्स्ट में क्या है, ट्रांसफरेबल LC. देखिए LC नॉर्मली क्या होता है ना कि जब भी मान लीजिए कोई इशूइंग बैंक LC खोल रहे हैं किसी एक्सपोर्टर के लिए जो किसी एडवाइजिंग बैंक या नेगोशिएटिंग बैंक के थ्रू होकर के जा रहा है, तो इसको ट्रांसफर नहीं किया जा सकता इस LC को, क्योंकि ये LC खोला ही गया इसी एक्सपोर्टर के लिए और इस यही चैनल के थ्रू ये जाएगा, ये ट्रांसफरेबल नहीं होता है। लेकिन, लेकिन किस केस में क्या होता है, although LC is not a negotiable instrument but it can be assigned और ट्रांसफर्ड फुल्ली और पार्टली फॉर वंस। उसको एक बार पूरे लाइफ टाइम में वो LC जो खुला हुआ है पूरे लाइफ टाइम में उसको एक बार किसी दूसरे को असाइन किया जा सकता है या किसी दूसरे के नाम पर उसको ट्रांसफर किया जा सकता है। ठीक है, once only provided LC allows transferring और assignable by the issuing bank. मतलब इशूइंग बैंक जब भी LC को ओपन कर रहा है ना, वो सारा का सारा टर्म्स एंड कंडीशंस इस पे लिखेगा और इसी के टर्म्स एंड कंडीशंस के अकॉर्डिंग पूरा का पूरा प्रोसेस चलेगा। तो अगर ये अपना टर्म्स एंड कंडीशंस में LC ओपन करने के टाइम में लिख रहा है कि भाई इस LC को ट्रांसफरेबल LC है, तो उसका मतलब होता है कि इस LC को पूरे लाइफ टाइम में एक बार या तो किसी दूसरे के नाम पे इसको असाइन किया जाएगा या तो फिर इसको ट्रांसफर किया जा सकता है। ये होता है ट्रांसफरेबल LC. नेक्स्ट क्या है, रेड क्लॉज और ग्रीन क्लॉज LC. ये एग्जाम में फ्रीक्वेंटली पूछा जाता है क्वेश्चन, बहुत ध्यान से समझिए। रेड क्लॉज LC और ग्रीन क्लॉज LC क्या होता है, ठीक है। देखिए एक LC खोला गया, NLC which provides by issuing bank for allowing. अभी मान लीजिए एक, एक LC खोला गया, ठीक है, ये इशूइंग बैंक है, इसने LC खोल दिया। अभी ये जब LC खोल करके दूसरे किसी को भेजना है, मान लीजिए यहाँ पर एक्सपोर्टर, ये बेनिफिशियरी है, इसको मिलना है, तो अभी क्या है कि ये, ये एक्सपोर्टर को कुछ सामान बनाना है। अभी मान लीजिए कि, अ, रेफ्रिजरेशन, रेफ्रिजरेटर्स के लिए इसको भेजा गया, अभी इसको रॉ मटेरियल्स चाहिए। तो इस केस में क्या होता है ना कि अगर ये रेड क्लॉज LC होगा तो उस केस में इसको प्री, मतलब, अ, प्री शिपमेंट क्रेडिट, कि अगर ये शिपमेंट नहीं भी किया है, क्योंकि एक्सपोर्टर का काम क्या है कि भाई आप माल को शिपमेंट करो, उसके बाद आपको पेमेंट मिल जाएगा एडवाइजिंग बैंक जो नेगोशिएटिंग बैंक है उनसे।
लेकिन यहाँ पर इस केस में क्या है कि रेड क्लॉज LC के अंदर में कि अगर आप शिपमेंट नहीं भी किए हो उसके पहले भी आपको कुछ यहाँ पे क्रेडिट मिल जाएगा। वो क्यों मिलता है? क्योंकि ये एक्सपोर्टर को अपना माल भेजने के लिए माल बनाना है। अभी माल बनाने के लिए इसको कुछ रॉ मटेरियल्स लेने का जरूरत है। रॉ मटेरियल्स के लिए अगर इसके पास पैसे नहीं है तो ये रेड क्लॉज LC इसको हेल्प करता है। रेड क्लॉज LC का मतलब कि ये जो नेगोशिएटिंग बैंक है ये इसको प्री शिपमेंट क्रेडिट देता है कि ठीक है आपको कुछ पैसा दिया जा रहा है, आप इस पैसे से रॉ मटेरियल्स को परचेस कीजिए, गुड्स मैन्युफैक्चर कीजिए, फिर शिपमेंट कीजिए। तो ये रेड क्लॉज LC इसको बोलते हैं। ठीक है, अभी आता है ग्रीन क्लॉज LC. देखिए रेड क्लॉज LC क्या हमने देखा, an LC which provided by issuing bank for allowing pre shipment credit for procuring raw materials, processing of goods etcetera is known as red clause LC. And where apart from, अभी क्या है कि ये तो हमने देखा कि रॉ मटेरियल्स और प्रोसेसिंग गुड्स के लिए उसको अगर पहले पैसा का जरूरत है तो वो रेड क्लॉज LC के थ्रू उसको पैसा पैसा मिल जा रहा है। अभी क्या है कि उसको मान लीजिए उसको सामान बनाने के बाद में उसको कहीं पर वेयर हाउस में रखना पड़ रहा है, कहीं कुछ ऐसा है कि भाई तुरंत में उसको नहीं भेजा जा सकता है, तो उसको वेयर हाउस में रखने के लिए फिर उसको पैसा चाहिए होगा, उसके पास में सफिशिएंट पैसा नहीं है, तो ये क्या करेगा, issuing bank allowing for storage warehouse facility, इस एक्सपोर्टर को, ये जो इशूइंग बैंक है ये इस एक्सपोर्टर को ये अलाउ करेगा कि ठीक है जो भी आप गुड्स को बनाइए, गुड्स को बनाने के बाद आप जब उसको डिस्पैच करोगे तो डिस्पैच करने से पहले आपको वेयर हाउस में उस सामान को रखना है, यहाँ पर फिर आपको पैसा इन्वॉल्व होने जा रहा है, तो इस पैसे के लिए भी आप ये LC के अगेंस्ट में आप जो एडवाइजिंग बैंक है ये आपको पेमेंट करेगा। तो यहाँ पर अगर वेयर हाउसिंग के लिए जब उसको पेमेंट प्री शिपमेंट क्रेडिट मिल रहा है उसको ग्रीन LC बोल रहे हैं, और जब वो रॉ मटेरियल्स परचेज करने के लिए उसको प्री शिपमेंट क्रेडिट मिल रहा है तो उसको रेड क्लॉज LC बोलते हैं। तो यही होता है रेड क्लॉज LC और ग्रीन क्लॉज LC. क्योंकि पहले ये रेड रेड इंक और ग्रीन इंक में इस, इस क्लॉज को लिखा जाता था, इसी के लिए इसका नाम पड़ गया रेड क्लॉज LC और ग्रीन क्लॉज LC. ठीक है, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्या है, बैक टू बैक LC, तुरंत पे तुरंत एक आया उस पर फिर एक आ गया। इसका मतलब क्या हुआ, देखिए it involves two LCs against the original LC. मतलब एक तो इशूइंग बैंक यहां पर, सॉरी, एक तो इशूइंग बैंक यहां पर है जिसने LC को इशू किया, ठीक है, LC इशू हो गया। अभी क्या है कि ये LC यहां पर मान लीजिए इस एक्सपोर्टर को मिलना है, ठीक है, इस एक्सपोर्टर को LC मिलना है। अभी ये एक्सपोर्टर क्या करेगा, इस LC के अगेंस्ट में एक दूसरा LC ओपन करवाएगा इसके लिए। ये कोई पार्टी है जहां से इसको रॉ मटेरियल चाहिए, इस एक्सपोर्टर को कुछ सामान खरीदना है, रॉ मटेरियल्स खरीदना है, मतलब ठीक है। तो आप समझ रहे हो कि एक तो ये इशूइंग बैंक एक LC ओपन किया है, एक LC इशू किया है, वो इस, वो इस एक्सपोर्टर के लिए किया है, ये, ये LC इशू हो गया। अभी ये इस, ये जो LC इसको मिला है एक्सपोर्टर को, इसके अगेंस्ट में एक दूसरा LC ये एक्सपोर्टर ओपन करवाता है, क्योंकि इसको रॉ मटेरियल्स चाहिए, इसको अपना सामान बनाने के लिए कुछ सामान का जरूरत है, इसको भी गुड्स चाहिए, तो ये LC इशू कराएगा, ये इसको सामान भेज देगा, ये अपना सामान यहां बनाएगा और इस LC के कंडीशन के अकॉर्डिंग ये इसको शिपमेंट कर देगा।
ठीक है, मतलब कि एक LC यहां इशू हो रहा है, इसी LC के अगेंस्ट में एक दूसरा LC, यही एक्सपोर्टर एक दूसरा LC इशू कर रहा है अपने किसी एक्सपोर्टर के पास में, जहां से उसको सामान चाहिए। ठीक है, फिर से इसको देखिए, it involves two LCs against the original LC called mother LC. जो पहला जो LC इशू हुआ था इशूइंग बैंक के द्वारा, उसको मदर LC बोलते हैं। A second LC is open for local supplier. ये जो यहां पर जो एक्सपोर्टर है, ये एक्सपोर्टर को कुछ रॉ मटेरियल्स चाहिए, तो रॉ मटेरियल्स लाने के लिए ये क्या करता है, ये एक दूसरा LC ओपन करवाता है। तो इसी LC को बोलते हैं, जब यहां पर भी LC ओपन हो गया है, यहां भी LC ओपन हो गया, और ये जो LC ओपन हुआ इसी के अगेंस्ट में हुआ है, तो इसको बोलते हैं बैक टू बैक LC. ठीक है, who supplies goods to beneficiary of, of LC and the beneficiary of the second LC. यहां पर एक LC ओपन हुआ, ये इशूइंग बैंक ने एक LC ओपन किया, ये गया एक्सपोर्टर को। ठीक है, अब ये एक्सपोर्टर ने फिर एक यहाँ पर LC इशू, इशू कराया, ये यहाँ से किसी, ये इसका कोई दूसरा एक्सपोर्टर ये इसको सामान भेजेगा। तो ये जो दूसरा एक्सपोर्टर है, मतलब इस एक्सपोर्टर का जो एक्सपोर्टर है ये, इसको बोलते हैं डीम्ड एक्सपोर्टर। ध्यान रखिएगा, ये एग्जाम में पूछा जाता है कि हु आर डीम्ड एक्सपोर्टर. तो जब LC इशू ओपन होता है, LC जब इशू होता है किसी एक्सपोर्टर, किसी बेनिफिशियरी के बिहाफ में, तो ये LC के अगेंस्ट में फिर ये जो बेनिफिशियरी है ये एक दूसरे एक्सपोर्टर के लिए LC इशू करवाता है। तो ये जो LC है इसको बोलते हैं डीम्ड एक्सपोर्टर। मतलब एक्सपोर्टर का जो एक्सपोर्टर हो गया वो हो गया डीम्ड, डीम्ड एक्सपोर्टर। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। Stand by LC. Stand by LC, देखिए स्टैंड बाय का मतलब ही होता है ना कि भाई ठीक है इसको रोके रखो, स्टैंड बाय में रखो इसको। तो अभी देखिए नॉर्मली क्या होता है, कुछ एक कंट्री में, जैसे हमारे कंट्री में bank guarantee होता है, तो कुछ एक कंट्री में ना bank guarantee करके कुछ भी नहीं होता है। bank guarantee का केस में क्या होता है कि देखिए bank guarantee में क्या होता है ना कि bank guarantee के केस में क्या होता है कि bank guarantee देता है, bank guarantee दे रहा है। देखिए सब कुछ ठीक ठीक चल रहा है, यहां से ये इंपोर्टर रिक्वेस्ट किया, ये एक्सपोर्टर यहां पर है, ये इससे रिक्वेस्ट किया, ये यहां से माल भेज दिया। ठीक है, बीच में बैंक एक गारंटी देता है, अगर किसी तरह का कोई प्रॉब्लम आया, अगर किसी तरह का कोई प्रॉब्लम इंपोर्टर का केस से आया, वो पेमेंट वूमेंट नहीं दिया, चाहे कुछ भी हुआ है, तो ये bank guarantee देता है एक्सपोर्टर को कि पेमेंट मैं आपको दूंगा, आप टेंशन मत लो। अगर, अगर कुछ प्रॉब्लम आता है तब जाके देता है, नहीं तो नॉर्मली पेमेंट इसको ही, ये ये रिक्वेस्ट इसको ही करेगा, पेमेंट इसी को देगा और गुड्स यही भेजेगा इसके यहां तक। लेकिन ये गारंटी देता है बैंक बीच में कि अगर कोई सी सिचुएशन में कोई प्रॉब्लम आया और इंपोर्टर मुकर गया या कुछ प्रॉब्लम हुआ, तो मैं गारंटी देता हूं कि मैं आपको पेमेंट करूंगा एक्सपोर्टर को। ठीक है, ये bank guarantee होता है। लेकिन किसी किसी कंट्री में ये bank guarantee का कंसेप्ट होता ही नहीं है, bank guarantee बोल के कुछ भी नहीं होता, जैसे यूएसए में।
These are similar to bank guarantee जो स्टैंड बाई LC होते हैं। जैसे यूएसए में क्या होता है ना कि bank guarantee का सिस्टम ही कुछ नहीं है, कुछ है ही नहीं, तो वहाँ पर क्या होता है, वहाँ पर स्टैंड बाई एलसीज खोले जाते हैं। स्टैंड बाई एलसीज का भी सेम काम होता है जो bank guarantee का होता है। Is used as a substitute, जो ये जो bank guarantee, जो, अ, स्टैंड बाई LC है जो यूएसए में खोले जाते हैं, ये एक तरह से सब्स्टिट्यूट है bank guarantee का, कि ये LC इसी पर्पस के लिए खोले जा रहे हैं कि इंपोर्ट जो यहाँ पर जो इंपोर्टर है, यहाँ पर जो एक्सपोर्टर है, इसको कुछ गुड्स चाहिए, ये यहाँ से सामान भेजेगा, ये यहाँ से इसको पेमेंट भेज देगा, ठीक है। अभी चलना इसी रूट में है, इसको चलना इसको इसी रूट में है, लेकिन यहाँ पर बीच में ये बैंक के थ्रू एक स्टैंड बाई LC ओपन होता है, ठीक है। स्टैंड बाई LC ओपन हुआ कि ये स्टैंड बाई LC जो होता है ये एक्सपोर्टर को गारंटी देता है कि पेमेंट तो वैसे आपको इंपोर्टर, इंपोर्टर ही आपको पेमेंट करेगा। In case, in case in any circumstances the if the importer fails to pay, if the importer fails to oblige, तो उस केस में मैं आपको गारंटी देता हूं कि ये स्टैंड बाय LC के, अ, थ्रू मैं आपको पेमेंट दूंगा एक्सपोर्टर को। तो वहां पर bank guarantee नहीं चल रहा है, लेकिन bank guarantee का सारा काम चल रहा है स्टैंड बाई LC के थ्रू, ठीक है। यही होता है स्टैंड बाई LC। नेक्स्ट में आते हैं, नेक्स्ट हमारा क्या है, रिवॉल्विंग LC। रिवॉल्विंग मतलब ना कि भाई चलता जा रहा है, चलता जा रहा है, वहां पर रुकने का कुछ नाम ही नहीं, मतलब घूमता जा रहा है, घूमता जा रहा है LC, वो रुक नहीं रहा है, खुल रहा है, फिर उसी को LC का काम आ रहा है, फिर आ रहा है, फिर आ रहा है, यही होता है रिवॉल्विंग LC। तो रिवॉल्विंग LC क्या होता है, when business dealings are done on an ongoing basis. मतलब मान लीजिए कि यहां पर कोई इंपोर्टर है, यहां पर कोई एक्सपोर्टर है, ठीक है। अभी इस इंपोर्टर को जो, जो सामान चाहिए, जो गुड्स चाहिए, ये इसको रेगुलर बेसिस पे चाहिए, और ये रेगुलर बेसिस पे एक्सपोर्टर यहां से इसको भेजता जाता है, रेगुलर बेसिस पे इसको भेज रहा है, और ये रेगुलर बेसिस पे इसको यहां से LC ओपन करवाते जा रहा है, क्योंकि ये साइकिल इस लोगों का चलता रहेगा काफी लंबा, 10 साल, 15 साल, 20 साल चलता रहेगा। मतलब इंपोर्टर को ये गुड्स रेगुलर बेसिस पे चाहिए ही चाहिए, और ये यहां से भेजता जाएगा, वो यहां से LC ओपन कराता जाएगा, इसको देता जाएगा, ठीक है। इस, इस, इसी कंसेप्ट में आता है revolving letter of credit, revolving LC जिसको बोलते हैं, particularly for supplying of raw materials on regular basis. अभी मान लीजिए कि ये जो इंपोर्टर है ये कुछ, कुछ, कुछ गुड्स को मैन्युफैक्चर करता है, ठीक है, कुछ गुड्स को मैन्युफैक्चर करता है, उसके लिए उसको रॉ मटेरियल्स चाहिए। अभी ये अगर लॉन्ग टर्म में देखेगा तो गुड्स को इसको अगला 50 साल 100 साल तक मैन्युफैक्चर करते रहना है, तो ये रॉ मटेरियल भी इसको अगला 50-100 साल तक चाहिए रहता है, तो ये रॉ मटेरियल इसको एक्सपोर्टर भेजता है। तो इसका मतलब कि ये एक्सपोर्टर इसको हर वक्त ये रॉ मटेरियल भेजता रहेगा, भेजता रहेगा, भेजता रहेगा, और इसको हर वक्त ये गुड्स को मैन्युफैक्चर करने के लिए इसको LC इसको देना पड़ेगा, ठीक है। ये कंटिन्यूस बेसिस पे चलता रहेगा।
Such type of LCs are opened by banks. इसी केस में इस LC को ओपन किया जाता है। Under this LC a part amount when utilised, अभी क्या है ना कि मान लीजिए कि ये इंपोर्टर है, इसने एक LC ओपन कराया, revolving letter of credit open करवा दिया, ये एक्सपोर्टर हो गया। अभी ये इसको पास में इसको भेजा, ये इसको यहाँ पर गुड्स को डिस्पैच कर दिया और यहाँ पर नेगोशिएटिंग बैंक के पास में कुछ अपना पेमेंट को क्लेम किया, ठीक है। अभी पेमेंट मान लीजिए कि ये LC ओपन किया गया है 100 करोड़ के लिए, तो ये क्या करेगा, ये इसको मान लीजिए कि अभी जो ये रॉ मटेरियल से ये भेजा है, ये इसको भेजा है 20 करोड़ का, ठीक है। तो ये 20 करोड़ से नेगोशिएटिंग बैंक से क्लेम कर लेगा, उसको मिल जाएगा, बच गया 80 करोड़। तो फिर जब ये दोबारा जाएगा ना तो ये 20 करोड़ लेकर के ही जाएगा LC, क्योंकि ये इसको हर वक्त इसको 100 करोड़ ही मेंटेन करके रखना है, क्योंकि जो मा-, जो मेन जो LC होना है वो 100 करोड़ को क्रॉस नहीं करेगा। तो जब ये 20 करोड़ ये कंज्यूम कर लिया है इस, अ, गुड्स को डिस्पैच करने में, इसको मिल चुका है, तो दोबारा जब ये LC ओपन होगा तो फिर ये इंश्योर करता है कि ये 20 करोड़ का ही होगा, ताकि ये किसी भी सिचुएशन में 100 करोड़ ये क्रॉस नहीं करे। इसी चीज को बता रहा है। Under this LC a part when, uh, amount when utilised is again reinstated. जो यूटिलाइज हुआ, हमने देखा कि 20 करोड़ यहां पर यूटिलाइज हुआ, तो 20 करोड़ ही फिर यहां पर इसको रीइंस्टेट किया गया है और टोटल का टोटल LC का जो वैल्यू है वो 100 करोड़ को क्रॉस नहीं कर रहा है। Within the total amount of LC so that the total amount to be used under LC is not exceeded. ये इंश्योर किया जा रहा है कि जो टोटल अमाउंट 100 करोड़ का है वो एक्सीड नहीं हो रहा है, ठीक है। नेक्स्ट है deferred payment LC. Deferred payment LC मतलब कि अभी, अ, अभी मान लीजिए कि 100 करोड़ का कोई एक LC ओपन कराया गया है, ठीक है, 100 करोड़ का कोई एक LC ओपन कराया गया है, यहाँ पर इंपोर्टर हो गया, यहाँ पर एक्सपोर्टर हो गया। तो अभी ये 100 करोड़ में क्या है ना कि एक्सपोर्टर जब अपना सामान यहाँ से भेज रहा है, गुड्स को डिस्पैच कर रहा है और नेगोशिएटिंग बैंक से जब इसको क्लेम कर रहा है, तो ये 100 करोड़ का एक साथ में इस, इस एक्सपोर्टर को नहीं दिया जाता है इस केस में, डिफर्ड में। उसमें क्या होता है, इसको इंस्टॉलमेंट में 10 करोड़ दिए जाएंगे, फिर 20 करोड़ दिए जाएंगे, फिर 10 करोड़ दिए जाएंगे, फिर 30 करोड़, मतलब कि जब भी इसको पेमेंट मिल रहा है एक्सपोर्टर को, ये इंस्टॉलमेंट में मिलता है डिफर्ड पेमेंट LC के अंडर में। देखिए, An LC where full payment is not made to the beneficiary in one shot. जो बेनिफिशियरी है, जो एक्सपोर्टर है, उसको एक शॉट में ये 100 करोड़ नहीं मिल रहा है, ठीक है, उसको कभी 10 करोड़ मिलता है, कभी 20 करोड़ मिलता है, कभी 30 करोड़ मिलता है। तो upon presentation of shipping documents payment are made after a specified period of time, क्योंकि ये जो एक्सपोर्टर है ये तो अपना गुड्स को डिस्पैच कर दिया और नेगोशिएटिंग बैंक को अप्रोच किया कि बॉस आप मेरे को पेमेंट दो, तो नेगोशिएटिंग बैंक इसको क्या करेगा, जब ये गुड्स को डिस्पैच कर दिया तो इसको 100 करोड़ में से 10 करोड़ का इसको पेमेंट कर देगा। इसी तरह से इसको ईएमआई बेसिस पे देता है। This type of LC is opened for import of Import of capital goods with deferred payment clause. तो ये यहाँ पे ध्यान रखना है कि जो डिफर्ड पेमेंट LC है ये मेनली जब किसी कैपिटल गुड्स को इंपोर्ट किया जा रहा है, ये इंपोर्टर जब किसी कोई कैपिटल गुड्स को अपने पास मंगवाता है, इंपोर्ट करवाता है, तो उस केस में डिफर्ड पेमेंट LC ओपन कराया जाता है, ठीक है। तो ये हमने कुछ एक different type of types of LCs को जाना, समझा, देखा कि भाई क्या क्या होते हैं। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं, आगे हमारा क्विक रिवीजन। अब हम लोग क्विक रिवीजन करके एक बार पूरे के पूरे LC के प्रोसेस को दोबारा देखते हैं, आइए, ठीक है। सबसे पहले हमने देखा कि LETTER OF CREDIT होता क्या है। तो LETTER OF CREDIT हमने जाना कि ये जो DGFT होते हैं, director general of foreign trade, उनके जो मिनिस्ट्री ऑफ Commerce के अंडर में आते हैं, उसके अंडर में ये ट्रेड Import ट्रेड होते हैं और ये actually current account transactions rules के अंदर में आता है, ठीक है। फिर हमने देखा कि ये foreign trade policy is published and remains valid for every five year, पाँच साल के लिए वैलिड होता है। ऑल इंपोर्टर्स और एक्सपोर्टर्स जो जितने भी होते हैं सभी को अपना रजिस्ट्रेशन करवाना पड़ता है DGFT के पास में, और उसके अगेंस्ट में एक आईसी नंबर उन लोगों को मिलता है जो कि लाइफ टाइम तक वैलिड रहता है। In order to bring uniformity, अभी यूनिफॉर्मिटी के लिए क्या है कि international chamber of commerce ICC ये क्या करता है, ये रूल्स एंड रेगुलेशंस को पब्लिश करते हैं और इसी का नाम दिया दिया गया यूसीपीडीसी। और अभी जो यूसीपीडीसी चल रहा है, यूसीपीडीसी जो अभी चल रहा है वो 600 चल रहा है, इसके पहले वो 500 चलता था, ठीक है। अभी 600 में जो टोटल आर्टिकल्स हैं वो है 39 और जो 500 में जो टोटल आर्टिकल्स थे वो थे 49, ठीक है। उसके बाद हम लोग आगे देखें, आगे इसी चीज को हम लोग समझे थे। उसके बाद हम लोग इसका डेफिनेशन देखें कि एक्चुअली इसका डेफिनेशन क्या होता है, LETTER OF CREDIT का डेफिनेशन क्या होता है, जो कि ऑथेंटिकेट करता है साइंड और ऑथेंटिकेटेड इंस्ट्रूमेंट। जो बायर्स का जो बैंक होता है, इंपोर्टर्स का जो बैंक होता है, वो एक अंडरटेकिंग देता है कि बॉस आप पेमेंट का टेंशन मत लो, आप गुड्स को डिस्पैच करो, सारे के सारे टर्म्स एंड कंडीशंस को फुलफिल करो, पेमेंट का गारंटी मैं आपको देता हूं, ठीक है। उस पर हमने उसका एडवांटेज देखा। एडवांटेज वही होता है कि बॉस अगर मान लीजिए इंपोर्टर अपना रिक्वेस्ट डाला, एक्सपोर्टर वहां से गुड्स को डिस्पैच कर दिया, बाद में इंपोर्टर मुकर गया कि मैं आपका पेमेंट नहीं दूंगा, मुझे माल मिल गया, टूटा फूटा मिला या खराब था या कम था, जो भी था, मैं पेमेंट नहीं दूंगा, उस केस में तो एक्सपोर्टर फंस गया। तो उस केस में यहां पर बैंक का रोल आता है। यही bank guarantee देता है एक्सपोर्टर को कि आप पेमेंट का टेंशन मत लो, आप गुड्स को डिस्पैच करो, पेमेंट मैं आपको दूंगा इंपोर्टर के बिहाफ में, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट हम लोग देखें डिफरेंट टाइप्स ऑफ पार्टीज जो इसमें इन्वॉल्व होते हैं, कौन कौन से पार्टीज यहाँ पर इन्वॉल्व है। एप्लीकेंट कौन होते हैं जो LC इशू, जो LC इशू करवाते हैं, सॉरी एप्लीकेंट वो जो LC को इशू करवाते हैं, इशूइंग बैंक वो जो एप्लीकेंट के बेसिस पे LC को इशू करते हैं, एडवाइजिंग बैंक वो जिस जो एजेंट होते हैं इशूइंग बैंक का और वो एक्सपोर्टर के बैंक में होते हैं, एक्सपोर्टर के कंट्री में होते हैं, और वो एक्सपोर्टर को ऑथेंटिकेट करके वो एक्सपोर्टर को एडवाइस करते हैं कि बॉस आपके नाम पे ये, ये LC आया हुआ है। बेनिफिशियरी कौन होते हैं, जो एक्सपोर्टर होते हैं जिनके नाम पे LC खोला जाता है। नेगोशिएटिंग बैंक कौन होते हैं, जब गुड्स को डिस्पैच करने के बाद में ये एक्सपोर्टर जिस बैंक को अप्रोच करते हैं कि बॉस आप ये डॉक्यूमेंट के बेसिस पे मेरे को पेमेंट दे दो, तो ये होते हैं नेगोशिएटिंग बैंक। ये नेगोशिएटिंग बैंक एडवाइजिंग बैंक भी हो सकते हैं, ये negotiating bank advising bank confirming bank भी हो सकते हैं, ये confirming bank advising bank negotiating bank reimbursing bank भी हो सकते हैं। ध्यान दीजिएगा, ठीक है।
उसके बाद हमने कंफर्मिंग बैंक देखा जो कंफर्म करता है, मतलब इसके अलावा तो ये, ये कंफर्म कर ही रहा है, इसके अलावा फिर एक कंफर्मेशन जाता है एक्सपोर्टर को कि बॉस आप टेंशन मत लो, मैं आपको पेमेंट दूंगा अगर कोई फेल होता है तो। तो अभी सारा का सारा लाइबिलिटी कंफर्मिंग बैंक ऊपर शिफ्ट हो जाता है। फिर हमने देखा रीइंबर्सिंग बैंक। रीइंबर्सिंग बैंक क्या होता है कि जो एडवाइजिंग बैंक और नेगोशिएटिंग बैंक होते हैं वो लोग बोलते हैं इशूइंग बैंक को कि बॉस पेमेंट अभी तुरंत में चाहिए होगा, तो हम लोगों को कुछ जरूरत है, कुछ, कुछ भी एक्स वाई जेड रीजन कारण, तो जो इशूइंग बैंक का जो वहां पर एक दूसरा एजेंट रहता है रीइंबर्सिंग बैंक उसको बोलते हैं, ये इसको पेमेंट कर देता है तुरंत में, और ये बाद में फिर ये, ये लोग दोनों आपस में अपना, अ, इंटरचेंजेबिलिटी करके अपना पेमेंट को ले लेते हैं, ठीक है। उसके बाद हमने देखा ये फ्लो चार्ट जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ये फ्लो चार्ट अगर आप समझ गए तो पूरा का पूरा LC आपके दिमाग में फिट हो गया, ठीक है। यहां पर हर एक चीज को हमने देखा कि एप्लीकेंट कौन होते हैं, सॉरी कि एप्लीकेंट कौन है यहां पर, इशूइंग बैंक कौन है यहां पर, रीइंबर्सिंग बैंक कौन है, कंफर्मिंग बैंक कौन है, एडवाइजिंग बैंक, नेगोशिएटिंग बैंक, दोनों अगर सेम है तो ये लोग कौन है। उसके बाद बेनिफिशियरी कौन है, गुड्स को शिपिंग करने के बाद में ये लोग डॉक्यूमेंट्स किसको दे रहे हैं, ये डॉक्यूमेंट फिर कहां से कहां जा रहा है, और फाइनली पेमेंट किसको देना पड़ रहा है और किस तक मिल रहा है। ये पूरा का पूरा कंसेप्ट को हमने देखा। इस, इस चीज को ना दो तीन बार बहुत ध्यान से देखिए, पूरा का पूरा LC आपके दिमाग में फिट हो जाएगा। उसके बाद हमने देखा different type of, types of LCs, revocable LC, वो LCs जिसको कभी भी रिवोकेट किया जा सकता था, लेकिन अभी क्या है यूसीपीडीसी डज not recognise, ये रिवोकेबल LC अब नहीं चलता है मार्केट में। उसके अब जो रिवोक, इररिवोकेबल LC है वही चलते हैं, और इसमें 100% कमिटमेंट दिया जाता है, गारंटी दिया जाता है कि पेमेंट आपको हर हाल में मिलेगा, सारे के सारे ऑब्लिगेशंस को फुलफिल करने के बाद में, ठीक है। उसके बाद में हमने देखा इररिवोकेबल कंफर्म्ड LC, मतलब कि एक तो कंफर्मेशन था ही, उस पर एक और कंफर्मेशन दिया जा रहा, जा, जाता है, वो एडवाइजिंग बैंक के द्वारा या फिर नेगोशिएटिंग बैंक के द्वारा, ठीक है। तो यहां पर डबल डबल कंफर्मेशन मिलता है, ये हमने देखा इररिवोकेबल कंफर्म्ड LC के केस में। फिर आता है ट्रांसफरेबल LC. ट्रांसफरेबल LC का केस में क्या होता है कि LC को कभी ऐसे, अ, ट्रेड नहीं किया जा सकता है, ट्रांसफर नहीं किया जा सकता है, लेकिन ये, अ, अगर उस LC खोलने के दौरान में, LC को खोलने के टाइम पे अगर ये क्लॉज में डाला गया है कि ये, अ, ट्रांसफरेबल या असाइनेबल है, तो इसको एक बार इसको नेगोशिएट किया जा सकता है, मतलब इसको असा-, किसी दूसरे को असाइंड या ट्रांसफर किया जा सकता है। लेकिन ये LC issue open, LC open होने के टाइम पे ये उस क्लॉज में होना चाहिए कि ये ट्रांसफरेबल LC है, ठीक है। फिर हमने देखा रेड क्लॉज LC और ग्रीन क्लॉज LC. जब भी कभी LC ओपन होता है किसी बेनि-, बेनिफिशियरी एक्सपोर्टर के नाम पर, और इस एक्सपोर्टर को रॉ मटेरियल परचेस करने के लिए प्री शिपमेंट क्रेडिट चाहिए होता है, पहले ही थोड़ा पैसा चाहिए होता है, ये माल को भेजा नहीं उसके पहले ही इसको पैसा चाहिए होता है, तो उस केस में इसको रेड क्लॉज LC बोलते हैं, ठीक है। और अगर ये माल को बना लिया है, माल को बनाने के बाद और भेजने से पहले इसको कहीं पर इसको वेयर हाउस में रखना पड़ेगा स्टोर करके, वहां पर फिर इसको पैसा चाहिए होगा, तो उस केस, उस केसेस में इसको ग्रीन क्लॉज LC बोलते हैं। क्योंकि ये पहले रेड क्लॉ-, रेड इंक और ग्रीन इंक से इसको मार्क किए, इस क्लॉज को लिखा जाता था, इसी के लिए इसको रेड क्लॉज और ग्रीन क्लॉज LC बोलते हैं।
बैक टू बैक LC हमने देखा कि मतलब एक LC तो खोला ही गया है इशूइंग बैंक के द्वारा, और इसी LC के अगेंस्ट में इस इस एक्सपोर्टर ने एक दूसरा LC फिर ओपन करा दिया है अपने दूसरे किसी एक्सपोर्टर जहां से उसको रॉ मटेरियल्स लेना है अपना गुड्स बनाने के लिए, ताकि ये गुड्स को मैन्युफैक्चर करके फिर इसको भेजेगा, ठीक है। तो ऐसे केसेस में बैक टू बैक LC बोलते हैं, और ये जो एक्सपोर्टर का जो एक्सपोर्टर है इसको बोलते हैं डीम्ड एक्सपोर्टर, ठीक है। नेक्स्ट में हम लोग देखते हैं स्टैंड बाय LC, जहां पर बैंक गारंटीज काम नहीं करता है, जैसे यूएसए में, तो bank guarantee की जगह में ये स्टैंड बाय LC को काम में लाया जाता है कि अगर इन केस इन केस अगर कोई इंपोर्टर फेल करता है अपना अपना पेमेंट देने में, तो मैं आपको गारंटी देता हूं कि इसका पेमेंट मैं करूंगा स्टैंड बाय LC के थ्रू, ठीक है। रिवॉल्विंग LC हमने देखा जो हमेशा चलता रहता है कि यहां पर इंपोर्टर को कोई कुछ चाहिए और एक्सपोर्टर को कुछ चाहिए। अभी इंपोर्टर जो अपने लिए सामान मंगवा रहा है ये इसके लिए रॉ मटेरियल्स है, तो इसको सालों भर और कई साल तक इसको चाहिए रहेगा ये सामान, तो ये एक्सपोर्टर इसको कंटिन्यूस बेसिस पे भेजता रहेगा, भेजता रहेगा, भेजता रहेगा, और ये बदले में ये इसको LC देता रहेगा। लेकिन ये यहाँ पर अपने को एक चीज़ क्या कर देखने का है कि जो भी टोटल अमाउंट है LC का वो कभी एक्सीड नहीं होना है। और इसके केस में क्या होता है कि इसको थोड़ा सा जो इसको पेमेंट दिया जाता है आउट ऑफ हंड्रेड करोड़, मान लीजिए टेन करोड़ दिया जा रहा है, तो नेक्स्ट टाइम जो LC खुलेगा टेन करोड़ का ही मिलेगा, तो ये टेन करोड़ फिर वापस जाकर के नाइन्टी करोड़ में टेन करोड़ ऐड हो जाएगा, तो ये इसको हंड्रेड करोड़ का बना देता है। तो ये होता है रिवॉल्विंग, ये हमेशा रिवॉल्व करता रहता है, ठीक है। उसके बाद हमने देखा deferred deferred payment. Deferred payment के केस में हमने देखा कि इसको पूरा का पूरा पेमेंट इसको वन शॉट में नहीं मिलता। हंड्रेड करोड़ अगर पूरा का उसका पेमेंट है तो वन शॉट में नहीं मिलता है, इसको कभी टेन करोड़ मिलेगा, फिर कभी ट्वेंटी मिलेगा, फिर कभी टेन मिलेगा, फिर कभी थर्टी मिलेगा, मतलब ईएमआई बेसिस पर इसको इसका पेमेंट मिलता रहता है, ठीक है। और ये मेनली होता है इंपोर्ट ऑफ कैपिटल गुड्स, जबकि कोई इंपोर्टर है वो कैपिटल गुड्स को इंपोर्ट करवा रहा है उस टाइम पे ही ये डिफर्ड पेमेंट LC को ओपन किया जाता है। ये भी हमने देखा। ये ये हमने LETTER OF CREDIT के बारे में लगभग बहुत सारा चीज़ को देखा है, फ्लो चार्ट को देखा है। तो अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, मेरे channel study with Rahul Munshi को सब्सक्राइब कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स और अपने कलीग को शेयर कीजिए ताकि उनको भी ये कंसेप्ट क्लियर हो, उनके भी एग्जाम्स क्रैक हो। और अगर आपको इस वीडियो का PDF चाहिए होगा तो आप मेरे Telegram Channel पे जा सकते हैं। हमारा Telegram Channel है jaiib से CAIIB तक, jaiib से CAIIB तक, ये हमारा Telegram Channel है। आप इस पे जा करके हमारा सारा का सारा PDF फाइल ले सकते हैं। अपने घर पे रहिए, स्वस्थ रहिए। Thank you, thank you so much.